एवरीथिंग Shyam में आपका बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों। देखिए जो है ये स्पीडी का करंट अफेयर है और ये कब का है, ये मई 2023 से 1 अप्रैल 2023 24 का है, जो लेटेस्ट है 2024 का, 1 अप्रैल 2024 का आया है। ये स्पीडी पब्लिकेशन का है, ठीक है। और ये वार्षिकांक है, आप देख सकते हैं। ये लगभग जो है वन लाइनर 2200 प्लस क्वेश्चन हो जाएगा और ऑब्जेक्टिव जो हो जाएगा वो हो जाएगा साढ़े आठ सौ प्लस, ठीक है। तो आप देख सकते हैं इसका हम पूरा ऑब्जेक्टिव का डिस्कशन करेंगे, ठीक है। तो देखिए इसमें जो है पहला ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है, इसमें पहला जो दिया है, देखिए हाल ही में पहला वैश्विक असमानता अनुसंधान पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है, तो ये जो हो जाएगा इसका जो हो जाएगा जेम्स बॉयल्स बॉयस और एक दूसरा हो जाएगा बीना अग्रवाल, यानी इसका आंसर डी हो जाएगा। इसके बाद दूसरा क्वेश्चन, जल संसाधन नियंत्रण पट्टट लॉन्च करने वाला पहला राज्य कौन बन गया है, तो ये बन गया है राजस्थान, ठीक है। जल संसाधन नियंत्रण पट्टट राजस्थान हो जाएगा। कहाँ में फंसे भारतीयों को निकालने के लिए हाल ही में ऑपरेशन इंद्रावती शुरू किया गया है, ठीक है। तो कहाँ फंसे हुए थे भारतीय जहाँ इंद्रावती शुरू किया गया है, तो ये हाइती में, याद रखना है कहाँ, हाइती में जो फंसे भारतीय थे उसको ऑपरेशन इंद्रावती के तहत निकाला गया है। इसके बाद है हाल ही में किस राज्य के छः स्थलों को यूनेस्को के सूची में अस्थायी रूप में से शामिल किया गया है, तो कहाँ के, मध्य प्रदेश का, ठीक है। इसके बाद है एबल पुरस्कार 2024 से किसे सम्मानित किया गया है, तो ये सम्मानित किया गया है मिशेल टेलाग्रैंड का, ठीक है, मिशेल टेलाग्रैंड याद रखना है। नेपाल ने किस शहर को पर्यटक राजधानी बनाने की घोषणा की है, तो पोखरा को। इसके बाद है वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट 2024 में भारत 143 देशों की सूची में औसतन कितने स्कोर के साथ एक सौ छब्बीसवें स्थान पर है, तो ये जो हो जाएगा स्कोर जो हो जाएगा चार दशमलव एक के साथ। इसके बाद है मलयालम भाषा के प्रसिद्ध कवि प्रभा वर्मा को उसकी किस कृति के लिए प्रतिष्ठित तैंतीसवें सरस्वती सम्मान 2023 से सम्मानित किया गया है, तो ये हो जाएगा रौद्र सात्विकम, ठीक है, कौन हो जाएगा, रौद्र सात्विकम हो जाएगा। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए, I Q air द्वारा जारी वर्ल्ड एयर क्वालिटी रिपोर्ट 2023 में प्रदूषण के मामले में भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है, तो ये जो प्राप्त हुआ है तीसरा प्राप्त हुआ है। इसके बाद अगला क्वेश्चन, किसे वर्ष 2024 का संगीत कलानिधि पुरस्कार से सम्मानित किया गया है, तो ये है टी एम कृष्णा, ठीक है दोस्तों। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए, वोमेन्स प्रीमियर लीग 2024 का खिताब किस टीम ने जीता है, तो ये जो जीता है इस बार जो है रॉयल चैलेंज बंगलोर ने जीता है। इसके बाद अगला क्वेश्चन, हाल ही में किसे महाराष्ट्र गौरव पुरस्कार से सम्मानित किया गया है, तो ये जो है उमा रेले को सम्मानित किया गया है। और किस महिला क्रिकेटर को फरवरी 2024 के लिए ICC player of the month से सम्मानित किया गया है, तो ये जो हो जाएगा एनाबेल सदरलैंड, कहाँ का है, तो ऑस्ट्रेलिया का है, ठीक है। इसके बाद अगला क्वेश्चन, ऑस्कर अवार्ड 2024 में किसे बेस्ट फिल्म का पुरस्कार मिला है, तो ओपेनहाइमर को मिला है। और 10 मार्च को सीआईएसएफ ने अपना कौन सा स्थापना दिवस मनाया है, तो ये जो है मनाया है पचपनवां स्थापना दिवस। इसके बाद अगला क्वेश्चन, कौन सा यूरोपीय देश नाटो का बत्तीसवां सदस्य बन गया है, तो ये हो जाएगा स्वीडन हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद है गर्भपात को असंवैधानिक अधिकार देने वाला दुनिया का पहला देश कौन बन गया है, तो ये बन गया है फ्रांस बन गया है, ठीक है। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए, किस शहर में भारत का पहला डॉल्फिन रिसर्च सेंटर खोला जाएगा, तो ये कहाँ हो जाएगा, बिहार के पटना में हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद है सीमा सुरक्षा बल बीएसएफ की पहली महिला स्नाइपर कौन बनी है? तो बीएसएफ की बात कर रहा है तो ये जो हो जाएगा सुमन कुमारी, याद रखना है। इसके बाद है भारत निर्वाचन आयोग ने किस राज्य में मिशन 414 अभियान शुरू किया है? तो ये किस कौन सा राज्य हो जाएगा? हिमाचल प्रदेश में हो जाएगा। और 22 मार्च को किस राज्य ने अपना 112 स्थापना दिवस मनाया? तो ये हो जाएगा बिहार। इसके बाद है वर्ष 2024 का महाराष्ट्र भूषण पुरस्कार किसे दिया गया है? तो 2022 की बात बोल रहा है तो ये है डॉक्टर प्रदीप महाजन, ठीक है। इसके बाद अगला क्वेश्चन देख लीजिए, भारत के नए लोकपाल अध्यक्ष कौन बने हैं? ये जो बने हैं एम एम खाना खानविलकर, ठीक है, खानविलकर बन गया है, ठीक है। क्या बना है? तो भारत का लोकपाल अध्यक्ष बना है, ठीक है। तो इसका कौन सा हो जाएगा? सी हो जाएगा। इसके बाद 24 का देखिए, रणजी ट्रॉफी 2023-24 का खिताब किस टीम ने जीता है? तो ये जीता है मुंबई ने जीता है। इसके बाद अगला क्वेश्चन, हाल ही में किस देश के जेद्दा के अल जवाहरा में दुनिया की पहली थ्री डी प्रिंटेड मस्जिद का अनावरण किया गया है? तो कहाँ हो जाएगा? तो सऊदी अरब में हो जाएगा। इसके बाद किस शहर में दुनिया की पहली वैदिक घड़ी स्थापित की गई है? की गई है, यानी वैदिक घड़ी की बात बोल रहा है तो ये हो जाएगा उज्जैन, मध्य प्रदेश में। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए, रैंगपो स्टेशन नाम से भारत के किस राज्य के पहले रेलवे स्टेशन की आधारशिला रखी गई है? तो ये किस हो गया? सिक्किम हो जाएगा। इसके बाद है हाल ही में जारी अंतर्राष्ट्रीय हॉकी फेडरेशन रैंकिंग में भारतीय पुरुष और महिला हॉकी टीम क्रमशः किस स्थान पर है? तो देखिए ये कौन होगा? चौथे स्थान पर और नौवें स्थान पर। इसके बाद हरियाणा के नए मुख्यमंत्री किसे चुना गया है? तो हरियाणा का नए मुख्यमंत्री जो है नायब सैनी को, क्या हो जाएगा? नायब सैनी। हाल ही में चर्चा में रहा पाउंडेड डिक्लेरेशन किससे संबंधित हो जाएगा? तो ये हो जाएगा किससे? मलेरिया रोग से हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद है 22 मार्च को किस थीम के साथ विश्व जल दिवस मनाया गया? तो ये है water for prosperity and peace, यानी इसका आंसर नंबर एक हो जाए। 22 मार्च को कौन सा दिवस मनाया जाता है? विश्व जल दिवस, ठीक है। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए, यूएनडीपी द्वारा जारी लैंगिक असमानता सूचकांक 2022 में भारत का जीरो दशमलव चार तीन सात अंक के साथ एक सौ तिरानवे देशों में कौन सा स्थान रहा है? तो ये जो रहा है एक सौ आठवां स्थान। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए, हाल ही में खबरों में रहा ब्लू लाइन किन दो देशों के बीच सीमा का निर्धारण करता है? तो ब्लू लाइन किस किस के बीच हो गया? लेबनान और इजराइल के बीच, ठीक है। ब्लू लाइन कहाँ कहाँ हो गया? लेबनान और इजराइल के बीच। इसके बाद है पेरिस ओलंपिक 2024 में भारत के ध्वजवाहक किसे चुना गया है? तो पेरिस ओलंपिक में किसे चुना गया है? शतरथ कलम, शतरथ कल, कमल को, ठीक है, शतरथ कमल हो जाएगा। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए, भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद ने कृषि क्षेत्र में नई तकनीकी के लिए किसके साथ समझौता किया है? तो ये किया है किसके साथ? धानुका एग्रीटेक लिमिटेड के साथ, ठीक है। इसके बाद है 22 मार्च को इसरो ने रीयूजेबल लॉन्च व्हीकल यानी R L X L E X zero two के लैंडिंग मिशन की सफल टेस्टिंग की है। इसे क्या नाम दिया गया है? तो इसको जो नाम दिया गया है पुष्पक, ठीक है, याद रखना है। हाल ही में F S S A I ने देश के कितने जेलों में ईट राइट कैंपस, क्या है, ईट राइट कैंपस के रूप में प्रमाणित किया है? तो ये जो कौन सा हो जाएगा? तो 100 जेल में।
इसके बाद अगला क्वेश्चन, ए क्यू एयर जारी वर्ल्ड एयर क्वालिटी रिपोर्ट 2023 की छठी वार्षिक रिपोर्ट के अनुसार बिहार का कौन सा शहर वैश्विक स्तर पर सबसे प्रदूषित है? तो ये हो जाएगा बेगूसराय। बेगूसराय कौन होगा? बिहार का बेगूसराय हो जाएगा, यानी बिहार के शहर के बारे में बोल रहा है तो बिहार का बेगूसराय हो जाएगा। और चौथे शंघाई सहयोग संगठन स्टार्टअप फोरम कहाँ आयोजित हुआ है? तो ये कहाँ आयोजित हुआ है? ये हुआ है नई दिल्ली में। इसके बाद है पीएम मोदी द्वारा स्टार्टअप महाकुंभ का आयोजन कहाँ किया गया है? तो ये किया गया है भारत मंडप नई दिल्ली। कहाँ पे किया है? भारत मंडप नई दिल्ली में। इसके बाद है वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट 2024 के अनुसार दुनिया का सबसे खुशहाल देश कौन है? तो ये हो जाएगा फिनलैंड। इसके बाद है हाल ही में खाद्य और प्रसंस्करण उद्योग मंत्रालय का अतिरिक्त प्रभार किसे दिया गया है? तो ये दिया गया है किरण रिजिजू को। इसके बाद अगला क्वेश्चन, इसरो ने गगनयान क्रू की सहायता हेतु कौन सा ऐप लॉन्च किया है? तो ये किया है सखी। इसके बाद है भारत और किस देश के बीच एक्सरसाइज टाइगर ट्रायम्फ चौबीस, टाइगर ट्रायम्फ चौबीस का आयोजन विशाखापत्तनम में किया गया है। तो ये जो होता है यूए यूएसए के साथ, भारत और यूएसए के साथ जो होता है टाइगर ट्रायम्फ चौबीस। इसके बाद है किस राज्य की पुलिस ने अपराधियों पर नकेल कसने के लिए आधुनिक digital platform Trinetra app, Trinetra app two point zero launch किया है? तो ये कौन सा हो जाएगा? उत्तर प्रदेश हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद अगला क्वेश्चन, हाल ही में भारतीय मूल की महिला विश्व बैंक के वैश्विक पर्यावरण वैश्विक पर्यावरण सुविधा की प्रथम महिला डायरेक्टर बनी है, उसका नाम क्या है? तो ये हो जाएगा गीता बत्रा। इसके बाद है भारत निर्वाचन आयोग ने राष्ट्रीय दिव्यांग आइकन के रूप में किसे चुना है? तो ये जो चुना है किसको? शीतला शीतल देवी को। इसके बाद है किस राज्य सरकार ने हाल ही में अहमदनगर जिले का नाम बदलकर अहिल्यानगर कर दिया है? तो ये हो जाएगा महाराष्ट्र। इसके बाद है पीवी नरसिम्हा राव मेमोरियल अवार्ड किसे प्रदान किया गया है? तो ये प्रदान किया गया है रतन टाटा को। और अगला क्वेश्चन देखिए, 16 मार्च 2024 को लोकसभा चुनाव ने लोकसभा चुनाव 2024 के कार्यक्रम की घोषणा की है, यह कितने फेज में आयोजित होगा? तो ये लोकसभा चुनाव जो है कितने फेज में हो जाएगा? सात फेज में हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, इसके बाद देखिए चालू वित्त वर्ष दो हज़ार तेईस चौबीस के अक्टूबर दिसंबर महीना तिमाही के दौरान भारतीय अर्थव्यवस्था कितने प्रतिशत वृद्धि दर्ज की है? तो ये जो हो जाएगा आठ दशमलव चार प्रतिशत। इसके बाद अगला क्वेश्चन, किस राज्य से संबंधित माजुली मास्क, ठीक है, माजुली मास्क को जीआई टैग मिला है तो किस राज्य से संबंधित हो जाएगा? असम से हो जाएगा। और मानव मानव विकास सूचकांक दो हज़ार तेईस चौबीस में भारत की रैंक क्या है? तो भारत का रैंक अभी क्या है वर्तमान में एक सौ चौंतीसवां हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए, तमिलिसाई सुंदरराजन ने के तेलंगाना के राज्यपाल पद से इस्तीफा देने के बाद किस राज्य के राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन को तेलंगाना का अतिरिक्त प्रभार दिया गया है? तो ये हो जाएगा कौन? झारखंड का, ठीक है। इसके बाद देखिए 55 नंबर, नीति आयोग किसके सहयोग से फ्रंटियर टेक्नोलॉजी लैब लॉन्च किया जाएगा? तो किसके सहयोग से? तो ये हो जाएगा मेटा के सहयोग से। इसके बाद अगला क्वेश्चन, हाल ही में किस राज्य सरकार ने युवा उद्यमियों को सशक्त बनाने के लिए युवा उद्यमी विकास अभियान शुरू किया है? तो ये हो जाएगा कौन सा? उत्तर प्रदेश हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद है नए चुनाव आयुक्त के रूप में किसे चुना गया है? तो देखिए नए चुनाव आयुक्त के रूप में जो है सुखबीर संधू को और जो है ज्ञानेश कुमार को, ठीक है। संतावन का कौन हो जाएगा? डी यानी ए और बी हो जाएगा। इसके बाद है प्रसार भारती के नई समाचार साझा कर प्लेटफॉर्म पी बी शब्द P B S H A B D को लॉन्च किया है, तो किसका हो जाएगा? तो ये हो जाएगा अनुराग ठाकुर को, ठीक है। क्या कह रहा है, प्रसारण भारती के नए समाचार साझाकरण प्लेटफॉर्म पी बी सैब्ड को किसने लॉन्च किया है? तो अनुराग ठाकुर ने। इसके बाद पाकिस्तान के चौदहवें राष्ट्रपति के रूप में किसने शपथ लिए हैं? तो ये हो जाएगा आसफ अली जरदारी, आसफ अली जरदारी हो जाएगा। इसके बाद है देखिए भारतीय बैंक संघ ये आई बी ए के नए चेयरमैन कौन बने हैं? तो इसका नए चेयरमैन जो है एम बी वी राव बना है, M V Rao, M V Rao याद रखना है। भारत की पहली automobile in plant railway siding project का उद्घाटन किस राज्य में किया गया है? तो ये कहाँ किया गया है? गुजरात में किया गया है। अगला क्वेश्चन देखिए, ग्लोबल रिसोर्स आउटलुक रिपोर्ट किसके द्वारा जारी किया जाता है? तो ये जो है यूएनईपी के द्वारा जारी किया जाता है। इसके बाद है साइमन हैरिस किस यूरोपीय देश के सबसे युवा प्रधानमंत्री बने हैं? तो ये जो है आयरलैंड का, ठीक है, याद रखना है कहाँ का, आयरलैंड का बना है। इसके बाद देखिए हाल ही में सर रिचर्ड हेडली मेडल से किसे सम्मानित किया गया है? तो देखिए किसे सम्मानित किया गया है, 64 का जो हो जाएगा रचिन रविंदर, रचिन रविंदर को सम्मानित किया गया है। सिपरी की रिपोर्ट के अनुसार 2019 से 23 के बीच दुनिया का शीर्ष हथियार आयातक देश कौन बन गया है? तो ये जो हो जाएगा कौन बन गया है? भारत बन गया है। इसके बाद है हाल ही में बीचेत किस राज्य का सत्ताईसवां जिला बना है? बीचेत किस राज्य का जिला बना है? तो ये जो हो जाएगा अरुणाचल प्रदेश का। पीएम मोदी ने भारत के पहले कॉमर्शियल सेमीकंडक्टर फैब्रिकेशन सर्विस की आधारशिला कहाँ रखी है? तो ये हो जाएगा गुजरात में, ठीक है। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए, प्रधानमंत्री मोदी ने किस राज्य में कोचरब आश्रम का उद्घाटन किया है? तो कोचरब आश्रम कहाँ हो जाएगा? गुजरात में हो जाएगा। इसके बाद अभ्यास कटलास एक्सप्रेस 2024 का आयोजन किस देश में किया गया है? तो ये कहाँ गया है? सेशेल्स में किया गया है। इसके बाद देखिए सत्तर नंबर का है, इकहत्तरवें मिस वर्ल्ड 2024 का खिताब जीतने वाली क्रिस्टीना पिस्जोकोवा किस देश की है? तो ये जो हो जाएगा चेक रिपब्लिक का। और भारत के किस राज्य में दुनिया की सबसे लंबी ट्विन लेन टनल का उद्घाटन किया गया है? तो ये हो जाएगा कहाँ पे? अरुणाचल प्रदेश में। इसके बाद है मिस वर्ल्ड ह्यूमैनिटी ह्यूमैनिटेरियन अवार्ड, ठीक है, मिस वर्ल्ड ह्यूमैनिटेरियन अवार्ड से किसे सम्मानित किया गया है? तो ये सम्मानित किया गया है नीता अंबानी को, ठीक है, किसको? नीता अंबानी। इसके बाद है भारत के तीन सेनाओं का संयुक्त अभ्यास भारत शक्ति का आयोजन कहाँ किया गया है? तो ये भारत शक्ति का आयोजन जो है जैसलमेर में किया है, राजस्थान के कहाँ? जैसलमेर में किया गया है। इसके बाद हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन में नया सदस्य कौन बन गया है? तो ये बन गया है पनामा। इसके बाद है देखिए हाल ही में किस देश से संबंधित खिलाड़ी नील वैगनर ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास ले लिया है? तो यह है न्यूजीलैंड का, याद रखना है कहाँ का है? तो न्यूजीलैंड का है, ठीक है। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए, कह रहा है ऑस्कर अवार्ड 2024 में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का अवार्ड किसने जीता है? तो ये जीता है किलियन मर्फी ने। इसके बाद है राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने किसे राज्यसभा के लिए मनोनीत किया है? तो ये जो किया है सुधा मूर्ति को मनोनीत किया है। और हाल ही में किस देश ने अपनी मुद्रा का अवमूल्यन किया है? तो ये किसने किया है? तो ये हो जाएगा मिस्र ने किया है। इसके बाद है देखिए राष्ट्रीय युवा संसद महोत्सव दो में प्रथम पुरस्कार किसने जीता है? तो ये जीता है किसने? यतीन भास्कर दुग्गल ने, ठीक है, याद रखना है। इसके बाद भारतीय नौसेना ने लक्षद्वीप के किस द्वीप पर अपने नए बसेरा की स्थापना की है? तो ये जो है मिनिकाय द्वीप पर। इसके बाद भारत की पहली अंडर वाटर मेट्रो का उद्घाटन पीएम मोदी ने किस राज्य में किया है? तो ये किया है कहाँ? पश्चिम बंगाल में किया है, ठीक है, याद रखना है, पश्चिम बंगाल कोलकाता में। इसके बाद है सांसद खेल महाकुंभ 3.0 का आयोजन किस शहर में किया गया है? तो ये किया गया हमीरपुर, हमीरपुर में किया गया है। इसके बाद है भारत के पहले स्मॉल स्केलेज स्केल यानी भारत के पहले स्मॉल स्केल एलएनजी यूनिट का उद्घाटन किस राज्य में किया गया है? तो ये किया गया है मध्य प्रदेश में, ठीक है। इसके बाद है स्टेनलेस स्टील सेक्टर में भारत के पहले ग्रीन हाइड्रोजन प्लांट की स्थापना कहाँ की गई है? तो ये किया गया है हिसार में। इसके बाद अगला क्वेश्चन, हाल ही में एमआईआरवी टेक्नोलॉजी के साथ किस मिसाइल का सफल परीक्षण किया गया है? तो ये जो किया गया है अग्नि फाइव का परीक्षण। इसके बाद देखिए किस राज्य में विधवा पुनर्विवाह प्रोत्साहन योजना शुरू की गई है? तो ये जो हो जाएगा झारखंड में हो जाएगा। और एशियन रिवर राफ्टिंग चैंपियन का आयोजन कहाँ किया गया है? तो ये किया गया है शिमला में। इसके बाद है किस राज्य के आदिवासी पोशाक रीसा, रीसा को जीआई टैग दिया गया है? तो ये जो पोशाक है कहाँ का है? त्रिपुरा का है। और अगला क्वेश्चन देखिए, समुद्री अभ्यास समुद्र लक्ष्मण भारत और किस देश के बीच आयोजित किया जाता है? तो समुद्र लक्ष्मण जो है मलेशिया के साथ आयोजित किए जाते हैं। इसके बाद है केंद्रीय मंत्री अर्जुन मुंडा ने किस राज्य में जनजाति सांस्कृतिक और विरासत के संरक्षण और संवर्धन केंद्र की आधारशिला रखा है? तो ये जो हो जाएगा झारखंड में। इसके बाद है अदिति योजना किस क्षेत्र से संबंधित हो जाएगा? तो ये हो जाएगा रक्षा क्षेत्र से संबंधित हो जाएगा। और केंद्रीय मंत्रिमंडल ने इंटरनेशनल बिग कैट एयरलाइंस के लिए कितने करोड़ रुपए मंजूरी किए हैं? तो ये जो है लगभग जो है डेढ़ सौ करोड़ रुपए मंजूरी की है। इसके बाद है देश का पहला सेमीकंडक्टर फाइव किस राज्य में स्थापित किया जाएगा? तो ये अब स्थापित किया जाएगा गुजरात में। इसके बाद भारत के पहले स्वदेशी हरित हाइड्रोजन अंतर्देशीय जलमार्ग जहाज को किस राज्य में लॉन्च किया जाएगा? तो ये जो हो जाएगा कहाँ पे लॉन्च किया जाएगा? तो तमिलनाडु में लॉन्च किया जाएगा। इसके बाद है देखिए किस भारतीय को ब्रिटेन के किंग चार्ल्स तृतीय द्वारा मानक नाइटहुड से सम्मानित किया गया है? तो यह है सुनील भारतीय मित्तल को। इसके बाद है पीएम सूर्य घर यानी मुफ्त बिजली योजना के लिए कितने करोड़ रुपए मंजूर किए गए हैं? तो ये जो किया है पचहत्तर हजार रुपये, पचहत्तर हजार करोड़ रुपये जो है मंजूर किए गए हैं। इसके बाद है हाल ही में डेंगू बुखार से के तेजी से बढ़ते मामले के कारण किस देश ने स्वास्थ्य आपातकाल की घोषणा किया है? तो यह है पेरू हो जाएगा। और चुनाव आयोग ने किसके साथ मिलकर मेरा पहला वोट देश के लिए अभियान शुरू किया गया है? तो ये जो है शिक्षा मंत्रालय के साथ शुरू किया गया है। इसके बाद है गगनयान मिशन के लिए कितने अंतरिक्ष यात्रियों को नामित किया गया है? तो ये जो किया गया है चार अंतरिक्ष यात्रियों को नामित किया गया है। और टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट इतिहास में सबसे तेज शतक का रिकॉर्ड किस खिलाड़ी ने बनाया है? तो ये जो हो जाएगा जॉन निकोल लॉफ्टी ईटन, ठीक है, क्या हो जाएगा? जॉन निकोल लाफ्टी ईटन हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए, हाल ही में किस विश्वविद्यालय ने यूजीसी से श्रेणी वन का दर्जा मिला है? तो ये हो जाएगा कौन सा विद्यालय? बिहार केंद्रीय विद्यालय हो जाएगा, ठीक है।
इसके बाद देखिए किस देश के फोटोग्राफर एलेक्सा डॉस ने under water photographer of the year 2024 से सम्मानित किया गया है? तो ये जो हो जाएगा स्वीडन का। और हाल ही में बिहार के किस जिले में राज्य का पहला रिवर फ्रंट का शिलान्यास किया गया है? तो ये हो जाएगा भोजपुर में। इसके बाद है भारत के किस प्रसिद्ध स्टेडियम का नाम बदलकर निरंजन शाह स्टेडियम रखा गया है? तो ये हो जाएगा सौराष्ट्र क्रिकेट स्टेडियम का। इसके बाद है खेलो इंडिया विंटर गेम्स का चौथा संस्करण कहाँ आयोजित किया गया है? तो ये आयोजित किया गया है जम्मू और कश्मीर में। इसके बाद है वैज्ञानिक अनुसंधान के लिए जीडी बिरला पुरस्कार जीतने वाले पहला, पहली महिला वैज्ञानिक कौन बन गए हैं? तो ये बन गई है अदिति सेन डे, अदिति सेन बन गए हैं। इसके बाद हाल ही में कौन भारत की पहली महिला पिच क्यूरेटर बनी है? तो ये बनी है जयसिंथा कल्याण। इसके बाद वर्ष 2024 के Dada Saheb Phalke international film festival award में किसे बेस्ट फिल्म का पुरस्कार मिला है? ये हो जाएगा जवान का। इसके बाद हाल ही में रायसीना डायलॉग ने किस संस्करण का आयोजन नई दिल्ली में चतुरंगा संघर्ष प्रतियोगिता सहयोग निर्माण विषय के साथ हुआ है? तो ये हो जाएगा कौन सा हो जाएगा नौ में, ठीक है। इसके बाद है अगला क्वेश्चन देखिए, इंटरनेशनल सोलर एयरलाइंस यानी एएसआई का एक सौ उन्नीसवां सदस्य कौन बना है? तो एक सौ उन्नीसवां सदस्य कौन बन गया है? माल्टा बन गया है, ठीक है। इसके बाद है बफ्टा अवार्ड 2024 में किसे बेस्ट फिल्म का पुरस्कार मिला है? तो ये हो जाएगा ओपेनहाइमर को। इसके बाद है हाल ही में काजी नीमू, काजी नीमू किस राज्य का राजकीय फल बन गया है? तो काजी नीमू जो है असम का हो जाएगा। और किस प्रख्यात लेखक और कांग्रेसी नेता को फ्रांस के सर्वोच्च नागरिक सम्मान knight of the legion of honour, ठीक है, knight of the legion of honour से सम्मानित किया गया है? तो ये हो जाएगा शशि थरूर को। इसके बाद अगला क्वेश्चन, किस देश की महिला क्रिकेटर एमी हंटर ने जनवरी 2024 के लिए ICC player of the month से सम्मानित किया, मतलब सम्मान जीता है? तो ये कहाँ की हो जाएगी? आयरलैंड की हो जाएगी। इसके बाद अगला क्वेश्चन, तेरह फरवरी को किसके जन्मदिन पर, जन्मदिन पर राष्ट्रीय महिला दिवस मनाया जाता है? तो ये हो जाएगा सरोजनी नायडू के जन्मदिन पर। कौन सा मनाया जाता है? राष्ट्रीय महिला दिवस। इसके बाद हाल ही में कर्पूरी ठाकुर, लाल कृष्ण आडवाणी, नरसिम्हा राव, चौधरी चरण सिंह और एम स्वामीनाथन को भारत रत्न सम्मान मिला है। इस प्रकार अब तक कुल कितने हस्तियों को यह पुरस्कार मिल चुका है? तो ये जो हो जाएगा तिरपन हस्तियों को मिल चुका है। किस प्रसिद्ध भारतीय शिक्षक को यूएई का गोल्डन वीजा मिला है? तो ये हो जाएगा आनंद कुमार को मिला है। इसके बाद हाल ही में अरुणाचल प्रदेश में दो नए जिले यानी केई पनयोर और बिचोम बनने की घोषणा हुई। राज्य में जिलों की कुल संख्या कितनी हो गई है? तो अरुणाचल प्रदेश में जो है जिले की संख्या कितनी हो गई है? तो 28 हो गई है, ठीक है। इसके बाद है समान नागरिक संहिता बिल लागू करने वाला भारत का पहला राज्य कौन बन गया है? तो ये बन गया है उत्तराखंड। इसके बाद है भारत रत्न सम्मान पाने वाले पचासवें शख्स कौन बन गया है? तो पचासवां जो मिला है किसको मिला है? लाल कृष्ण आडवाणी को। हाल ही में कौन भारतीय सेना की पहली महिला सूबेदार बनी है? तो ये बनी है कौन? प्रीति रजक। इसके बाद है एक फरवरी 2024 को भारतीय तटरक्षक बल ने आई आईसीजी ने अपना कौन सा स्थापना दिवस मनाया है? तो ये हो जाएगा अड़तालीसवां स्थापना दिवस। और तेरह फरवरी 2024 को पीएम सूर्य घर मुफ्त बिजली योजना को किसने लॉन्च किया है? तो ये किया है कौन?
नरेंद्र मोदी ने लॉन्च किया है। इसके बाद है देखिए 124 का, हाल ही में जारी वर्ष 2023 की भ्रष्टाचार अवधारणा सूचकांक में भारत को 180 देशों में कौन सा स्थान मिला है? तो ये मिला है तिरानवेवां स्थान। इसके बाद है सड़क सुरक्षा बल लॉन्च करने वाला भारत का पहला राज्य कौन बन गया है? तो ये बन गया है पंजाब। इसके बाद है ऑस्ट्रेलियन ओपन 2024 में महिला एकल का खिताब किसने जीता है? तो ये जीता है एरिना सबालेंका ने। इसके बाद है 28 जनवरी 2024 को महान स्वतंत्रता सेनानी लाला लाजपत राय की कौन सी जयंती मनाई गई? तो ये मनाई गई एक सौ उनसठवां जयंती। इसके बाद है ऑस्ट्रेलियन ओपन 2024 में पुरुष एकल का खिताब किसने जीता है? तो ये जीता है यानिक सीनर ने। इसके बाद है तीन दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय गीता महोत्सव का आयोजन कहाँ किया गया है? तो देखिए गीता महोत्सव जो है कोलंबो में किया गया है। इसके बाद है फिल्म फेयर अवार्ड 2024 में रणबीर कपूर को किस फिल्म के लिए बेस्ट एक्टर का पुरस्कार मिला है? तो ये देखिए दोस्तों एनिमल के लिए मिला है। इसके बाद है किस राज्य में स्मार्ट पुलिसिंग के तहत सेल्फ बैलेंसिंग इलेक्ट्रिक स्कूटर को लॉन्च किया गया है? तो ये हो जाएगा उत्तराखंड में। इसके बाद है आईसीसी अवार्ड 2023 में किस देश की महिला क्रिकेटर ने नेट सीवर ब्रंट को साल की सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी का पुरस्कार मिला है? तो ये कहाँ की हो जाएगी? इंग्लैंड का, ठीक है। इसके बाद है देखिए आईसीसी अवार्ड 2023 में किस पुरुष क्रिकेटर को साल का सर्वश्रेष्ठ पुरस्कार खिलाड़ी का पुरस्कार मिला है? तो देखिए ये किसका मिला है? तो ये मिला है पैट कमिंग्स को। कहाँ का है? ऑस्ट्रेलिया का है। चंद्रमा पर पहुंचने वाला अब तक का पांचवा देश कौन बन गया है? तो चंद्रमा पर पहुंचने वाला जो है जापान बन गया है। और हाल ही में रेलवे सुरक्षा बल ने किस ऑपरेशन के तहत पाँच सौ उनचास से अधिक बच्चों को उनके परिवार से मिलाया है? तो यह ऑपरेशन चलाया गया था ऑपरेशन नन्हे फरिश्ते। याद रखना है कौन? ऑपरेशन नन्हे फरिश्ते चलाया गया था। इसके बाद है कोचिन इंटरनेशनल एयरपोर्ट लिमिटेड ने ग्रीन हाइड्रोजन प्रोजेक्ट के लिए किसके साथ समझौता किया है? तो यह है बीपीसीएल के साथ। इसके बाद है हाल ही में कितने बच्चों को वर्ष 2024 का प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार दिया गया है? ये दिया गया है उन्नीसवें बच्चे को। और हाल ही में के पी पी ना नाम्बियार पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? तो ये जो है श्रीधर सोमनाथ को सम्मानित किया गया है। और किस आई किस I T I ने किस आई I T ने I T I नहीं है आई I T है, किस आई I T ने भारत के सबसे बड़े ड्रोन पायलट प्रशिक्षण सुविधा की शुरुआत की है? तो ये हो जाएगा आई I T Guwahati हो जाएगा। इसके बाद है भारत के सबसे बड़े ग्रीन हाइड्रोजन प्रोजेक्ट प्लांट की स्थापना कहाँ की जाएगी? यानी भारत का सबसे बड़ा ग्रीन हाइड्रोजन प्रोडक्शन प्लांट की स्थापना कहाँ की जाएगी? तो ये की जाएगी विशाखापत्तनम में। इसके बाद है नौसैनिक अभ्यास मिलन 2024 का आयोजन कहाँ किया गया है? तो देखिए मिलन का जो किया गया है विशाखापत्तनम में किया गया है। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए, हाल ही में हिमालय बास्केट की शुरुआत किस राज्य में की गई है? यानी हिमालय बास्केट की शुरुआत कहाँ की गई है? तो ये की गया है कहाँ पे? उत्तराखंड में। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए, केंद्रीय मंत्री अश्विनी वैष्णव किस राज्य के राज्यसभा सदस्य चुने गए हैं? तो ये कहाँ से चुने गए हैं? तो देखिए इसका आंसर हो जाएगा उड़ीसा से। इसके बाद अगला क्वेश्चन, एशियाई इंडोर एथलेटिक्स चैंपियनशिप में भारत ने कितने पदक जीते हैं? तो ये जीते हैं सात पदक ने जीते हैं। इसके बाद है देखिए नहीं, सात नहीं होगा, चार पदक जीते हैं, ठीक है। 144 का क्या हो जाएगा, चार हो जाएगा। एशियाई इंडोर एथलेटिक्स चैंपियनशिप में भारत ने कितने पदक जीते हैं, तो चार पदक जीते हैं। और किस पुरुष क्रिकेटर को जनवरी 2024 के लिए ICC player of the month से सम्मानित किया गया है, तो ये हो जाएगा समर जासेफ, कहाँ का है, तो वेस्ट इंडीज का हो गया। इसके बाद भारत के पहले स्किल इंडिया सेंटर का उद्घाटन कहाँ किया गया है, तो ये किया गया है संबलपुर में। और सैन्य अभ्यास शांति प्रयास चौथा, सैन्य अभ्यास जो होता है शांति प्रयास चौथा किस देश के साथ किया जाता है, तो ये किया जाता है नेपाल के साथ। इसके बाद है मतदाता जागरूकता अभियान के तहत पंजाब के स्टेट आइकॉन के रूप में किसे नामित किया गया है, तो पंजाब की बात कर रहा है तो ये हो जाएगा शुभम गिल हो जाएगा। इसके बाद है हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2024 में भारत कौन सी रैंक पर है, तो ये देखिए भारत कौन सी रैंक पर हो जाएगा, तो ये पचासीवा हो जाएगा। इसके बाद है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस राज्य में श्री कलिक धाम मंदिर का आधारशिला रखा है, तो कहाँ पे हो जाएगा, उत्तर प्रदेश में हो जाएगा। इसके बाद है अंठानवें ज्ञान पुरस्कार ज्ञानपीठ पुरस्कार के लिए किसे नामित किया गया है, तो ये जो हो जाएगा, ये जो देखिए गुलजार को नामित किया गया है और जगत गुरु रामभद्राचार्य को, यानी इसका आंसर डी हो जाएगा, ए और बी हो जाएगा। इसके बाद देखिए पीएम विश्वकर्मा योजना किस मंत्रालय द्वारा शुरू किया गया है, तो ये जो है किसके द्वारा, सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्यम मंत्रालय के द्वारा शुरू किया गया है। इसके बाद है किस राज्य में कोमुरावेली रेलवे स्टेशन की आधारशिला रखी गई है, तो ये जो हो जाएगा तेलंगाना में रखी गई है। इसके बाद देखिए उत्तर प्रदेश में मुख्यमंत्री कन्या सुमंगला योजना के तहत सालाना अनुदान बढ़ाकर कितना कर दिया गया है, तो ये देखिए पच्चीस हजार रुपया कर दिया गया है। इसके बाद है पीएम मोदी ने किस राज्य में वीर लाचित वीर लाचित बरफुकन की 125 फुट ऊंची प्रतिमा का अनावरण किया गया है, तो देखिए ये कहाँ हो जाएगा, असम में, ठीक है। कहाँ है, किसका प्रतिमा का, वीर लाचित बरफुकन की, ठीक है। इसके बाद अगला क्वेश्चन, किस राज्य विधानसभा में यूनिफॉर्म सिविल कोड पेश किया गया है, तो ये कहाँ किया गया है, उत्तराखंड में किया गया है। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए, कह रहा है बिहार विधानसभा का अध्यक्ष किसे चुना गया है, तो नंद किशोर यादव को चुना गया है। और अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है, तो राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया जाता है, तेरह फरवरी को मनाया जाता है। इसके बाद देखिए पहले डिजिटल इंडिया फ्यूचरी फ्यूचरिस्कल्स समिट का आयोजन कहाँ किया गया है, तो ये देखिए कहाँ है, गुवाहाटी में किया गया है, ठीक है। पहले डिजिटल इंडिया फ्यूचरी स्किल्स समिट का आयोजन कहाँ किया गया है, गुवाहाटी में किया गया है। और हाल ही में किस राज्य सरकार ने स्वयं योजना लॉन्च की है, तो स्वयं योजना जो है कहाँ लॉन्च किया है, उड़ीसा सरकार ने। भारत किस द्वीप समूह पर नया नेवल बेस स्थापित करने जा रहा है, तो ये जो है मिनिकाय द्वीप और अगाती द्वीप पर, ठीक है। इसका आंसर जो हो जाएगा सी हो जाएगा, ठीक है, ए और बी हो जाएगा। इसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन, गुप्तेश्वर फॉरेस्ट किस राज्य में है जिसे राज्य के बायोडाइवर्सिटी हेरिटेज साइट के रूप में नामित किया गया है, ये कहाँ पे है, उड़ीसा में हो जाएगा। इसके बाद है प्रसिद्ध जैन संत आचार्य विद्यासागर महाजन का निधन हो गया है, उनका जन्म किस राज्य में हुआ था, तो ये जो है कर्नाटक राज्य में हुआ था। इसके बाद है भारत के पहले चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ दिवंगत जनरल बिपिन रावत की प्रतिमा का अनावरण कहाँ किया गया है, तो ये किया गया है देहरादून में। इसके बाद है हाल ही में किन दो देशों में यूपीआई पेमेंट सिस्टम लॉन्च किया गया है। तो ये कहाँ कहाँ किया गया है? श्रीलंका में और मॉरिशस में किया गया है। इसके बाद हाल ही में चेन्नई ओपन टेनिस टूर्नामेंट का एकल खिताब किसने जीता है? तो ये जीता है सुमित नागल ने। और अगला क्वेश्चन देखिए, दक्षिण भारत सांस्कृतिक केंद्र की स्थापना किस शहर में की गई है? तो ये कहाँ की गई है? तो हैदराबाद में। इसके बाद है आईसीसी अंडर उन्नीस विश्व कप 2024 का खिताब किसने जीता है? तो ये जीता है किसने? ऑस्ट्रेलिया ने जीता है। और वनडे में दोहरा शतक लगाने वाले पहले एशियाई क्रिकेटर कौन बन गए हैं? तो ये बन गया है पथुम निशांका, ठीक है, पथुम निशांका बन गए हैं। इसके बाद है देखिए 20 फरवरी को किस राज्य ने अपना अड़तीसवां स्थापना दिवस मनाया है? तो ये कौन सा राज्य हो जाएगा? तो अरुणाचल प्रदेश हो जाएगा। इसके बाद है देखिए झारखंड लोक सेवा आयोग ने के नए अध्यक्ष कौन नियुक्त किए हैं? तो झारखंड लोक सेवा आयोग के जो है नए अध्यक्ष परमार रवि मनुभाई ने किया है। वर्ल्ड गवर्नमेंट समिट 2024 का आयोजन कहाँ किया गया है? तो ये किया गया है दुबई में। इसके बाद है वन नेशन वन इलेक्शन समिति के अध्यक्ष कौन है? वन नेशन वन इलेक्शन समिति का जो अध्यक्ष नियुक्त किया गया है रामनाथ कोविंद को। इसके बाद है भारत के साथ सैफ वीमेंस अंडर नाइन अंडर उन्नीस चैंपियनशिप का संयुक्त विजेता किसे घोषित किया गया है? तो ये किया गया है बांग्लादेश को किया गया है। और सातवें हिंद महासागर सम्मेलन का आयोजन किस देश में किया गया है? तो ये किया गया है ऑस्ट्रेलिया में। इसके बाद हाल ही में विद्या विद्यांजलि स्कॉलरशिप प्रोग्राम किसने लॉन्च किए हैं? तो ये किया है धर्मेंद्र प्रधान ने। इसके बाद है देखिए हाल ही में किस देश ने भारतीय नागरिकों के लिए वीजा मुक्त यात्रा की घोषणा की है? तो ये जो होगा ईरान हो जाएगा। इसके बाद है देखिए Deen Bandhu Chhotu Ram thermal power plant किस राज्य में स्थित है? तो ये हो जाएगा कहाँ? हरियाणा में स्थित है। इसके बाद देखिए इंडिया एनर्जी वीक 2024 का आयोजन किस राज्य में किया गया है? तो ये कहाँ किया गया है? गोवा में किया गया है, ठीक है। इसके बाद है देश के पहले डिजिटल राष्ट्रीय पुरालेख संग्रहालय की आधारशिला कहाँ रखा गया है? तो ये देखिए हैदराबाद में रखा गया है। इसके बाद है देखिए पहले बिम्स्टेक एक्वेटिक्स चैंपियनशिप का आयोजन किस शहर में हुआ है? ये देखिए नई दिल्ली में हुआ है। और मेरा गांव मेरी धरोहर प्रोग्राम किस मंत्रालय की एक पहल है? तो ये जो हो जाएगा सांस्कृतिक मंत्रालय का। इसके बाद है वर्तमान में आर सी एम उड़ान किस योजना के तहत देश में कितने एयर रूट संचालित किए जा रहे हैं? किसके तहत? आर सी एस उड़ान योजना के तहत, ठीक है। तो अभी जो है वर्तमान में जो है 519 जो है एयर रूट संचालित किए जा रहे हैं। कितना? 519। इसके बाद है देखिए कह रहा है सत्रह फरवरी 2024 को इसरो द्वारा G S L V F fourteen rocket की मदद से किस मौसम उपग्रह को लॉन्च किया गया है? तो ये किया गया है इनसैट थ्री डी एस। इसके बाद है यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस यानी यू पी I स्वीकार करने वाला पहला यूरोपीय देश कौन बन गया है? तो ये देखिए पहला यूरोपीय देश जो है फ्रांस बन गया है। इसके बाद है अगला question digital Schengen visa, digital Schengen visa जारी करने वाला पहला यूरोपीय संघ का पहला देश कौन बन गया है? तो ये बन गया है फ्रांस ही बन गया है। इसके बाद है ग्रैमी अवार्ड 2024 में best global music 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 album का रिकॉर्ड किसने जीता है? तो ये देखिए कौन सा है, दिस मोमेंट ने। इसके बाद हाल ही में स्पेस में सर्वाधिक समय बिताने का रिकॉर्ड किसने बनाया है? तो ये बनाया है किसने? ओलेग कोनोकेंको, याद रखना है ओ, ओलेग कोनोकेंको। इसके बाद है केंद्र ने लाखपति दीदी योजना के लक्ष्य को बढ़ाकर कितना कर दिया है? तो लाखपति दीदी जो है तीन करोड़ कर दिया है। इसके बाद है Uttarakhand uniform civil code committee के अध्यक्ष कौन है? तो अभी जो है कौन है? रंजना प्रकाश देसाई हो जाएगा। और वायुसेना द्वारा अभ्यास वायु शक्ति चौबीस का आयोजन कहाँ किया गया है? तो ये किया गया है जैसलमेर में। इसके बाद है भारतीय क्रिकेटर यशस्वी जायसवाल ने किस देश के खिलाफ अपना पहला टेस्ट शतक बनाया है? तो ये हो जाएगा किसके साथ? वेस्टइंडीज के खिलाफ। और अंतरिम बजट 2024 में किस मंत्रालय को सबसे अधिक बजट आमंत्रित किया गया है? तो ये हो जाएगा रक्षा मंत्रालय को। इसके बाद है देखिए भारत सरकार ने हाल ही में किस एयरपोर्ट को इंटरनेशनल एयरपोर्ट का दर्जा दिया गया है? तो ये हो जाएगा सूरत हवाई अड्डा को। और पूर्वोत्तर भारत के पहले नेचुरो नेचुरोपैथी हॉस्पिटल की नींव कहाँ रखा है? नेचुरोपैथी हॉस्पिटल का नींव जो है कहाँ रखा है? डिब्रूगढ़ में। इसके बाद है F I H hockey five S महिला विश्व कप का खिताब किसने जीता है? तो ये जीता है नीदरलैंड ने। इसके बाद है I C I I S S F विश्व कप 2024 में पुरुषों की 10 metre air rifle shooting event में किसने गोल्ड मेडल जीता है? तो ये जीता है दिव्यांग दिव्यांश सिंह पंवार, दिव्यांश सिंह पंवार हो जाएगा। और फर्स्ट क्लास क्रिकेटर में क्रिकेट में सबसे तेज तिहरा शतक लगाने वाले बल्लेबाज कौन बन गए हैं? तो ये बन गए हैं तन्मय अग्रवाल। इसके बाद किस राज्य सरकार ने सड़क सुरक्षा बल की शुरुआत की है? तो ये किया है पंजाब ने। इसके बाद है ट्रिलियन का बाजार पूंजीकरण पार करने वाला दुनिया का दूसरी कंपनी कौन बन गई है? तो ये जो है माइक्रोसॉफ्ट बन गया है। ठीक है, कौन बन गया है? माइक्रोसॉफ्ट। कितना ट्रिलियन का बाजार पूंजीकरण पार करने वाला दुनिया का कौन सा कंपनी बन गया है? दूसरा कंपनी बन गया है। ठीक है, इसके बाद है देखिए उनहत्तरवें फिल्म फेयर अवार्ड में बेस्ट फिल्म का अवार्ड किसने जीता है? तो ये जीता है ट्वेल्थ फेल ने। और अखिल भारतीय अभियान हमारा संविधान हमारा सम्मान का उद्घाटन किसने किया है? तो ये किया है जगदीप धनखड़ ने। इसके बाद है हलवा समारोह, हलवा समारोह किस घटना से संबंधित हो गया? तो ये हो गया बजट तैयार करने की प्रक्रिया से। इसके बाद है ICC men's T twenty I cricket of the year का अवार्ड किस खिलाड़ी ने जीता है? तो देखिए किस खिलाड़ी ने जीता है? सूर्य कुमार यादव ने जीता है। इसके बाद है ऑस्कर 2024 के लिए नॉमिनेट हुई documentary film to kill a tiger का निर्देश निर्देशन किसने किया है? तो ये किया है निशा पाहुजा ने। इसके बाद है वर्ष 2022-23 के लिए पुरुष वर्ग में सर्वश्रेष्ठ अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट क्रिकेट का पॉली उमरगर अवार्ड किसे प्रदान किया गया है? तो यह अब शुभम गिल को किया है। कौन? पॉली उमरगर अवार्ड। इसके बाद है अगला क्वेश्चन, कर्पूरी ठाकुर को भारत रत्न मरणोपरांत से सम्मानित किया जाएगा, वह किस राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री थे? तो ये जो हो जाएगा बिहार का। और प्रधानमंत्री सूर्योदय योजना निम्न में से किससे संबंधित हो जाएगा? रूफटॉप सोलर पैनल से हो जाएगा, यानी इसका आंसर डी हो जाएगा। इसके बाद है सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार 2024 संस्थागत श्रेणी में किसे प्रदान किया गया है? तो यह है site parachute field hospital UP को, site parachute field hospital UP को प्रदान किया गया है। और अगला क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश गौरव सम्मान से किसे सम्मानित किया गया है? तो ये सम्मानित किया गया है डॉक्टर रितु करिधल श्रीवास्तव को और नवीन तिवारी को, यानी इसका आंसर डी हो जाएगा। बैडमिंटन में इंडियन ओपन दो का महिला एकल टाइटल किसने जीता है? तो ये जीता है ताई तुजू यांग ने, ताई तुजू यांग ने। और अयोध्या राम मंदिर निर्माण के मुख्य वास्तुकार कौन है? तो ये जो है चंद्रकांत सोमपुरा। इसके बाद है पेंडियाला लक्ष्मी प्रिया किस नृत्य से संबंधित है जिसे प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो ये जो है कुचिपुड़ी नृत्य से। इसके बाद है डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की 125 फीट ऊंची कांस्य प्रतिमा का उद्घाटन किस राज्य में किया गया है? तो ये है आंध्र प्रदेश में। और महतारी वंदना योजना किस राज्य सरकार द्वारा शुरू की गई है? तो ये जो है छत्तीसगढ़ द्वारा। याद रखना है महतारी वंदना योजना छत्तीसगढ़ से। और देखिए सोलहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो यह है डॉक्टर अरविंद पनगढ़िया को। और फोर्ब्स की हाल ही की रिपोर्ट के अनुसार दुनिया का सबसे मजबूत करेंसी कौन सी बन गई है? तो ये जो है कुवैती दिनार। इसके बाद है टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में सर्वाधिक शतक लगाने का रिकॉर्ड किस बल्लेबाज ने बनाया है? तो ये बनाया है रोहित शर्मा ने। इसके बाद है देखिए भारतीय वायुसेना के साथ अभ्यास डेजर्ट नाइट किस किन देशों डेजर्ट नाइट में किन देशों ने भाग लिया है? तो ये देखिए फ्रांस और यूएई के साथ। इसके बाद एशियाई मैराथन चैंपियनशिप 2024 में स्वर्ण पदक किसने जीता है? तो ये जीता है मान सिंह ने। इसके बाद है देखिए नए दिशा निर्देश के अनुसार कोचिंग सेंटरों में नामांकन के लिए छात्रों की न्यूनतम आयु क्या है? तो देखिए सोलह वर्ष हो जाएगा। इसके बाद है ईरान और पाकिस्तान के बीच हालिया तनाव का मुख्य कारण क्या है? तो ये हो जाएगा सीमा विवाद। इसके बाद है नीति आयोग के अनुसार पिछले नौ वर्षों में भारत में गरीबी दर में कितनी गिरावट दर्ज की गई है? तो ये जो है उनतीस प्रतिशत से लगभग ग्यारह प्रति उनतीस से लगभग ग्यारह प्रतिशत। और सर्वश्रेष्ठ फीफा पुरुष खिलाड़ी 2023 का पुरस्कार किसने जीता है? तो ये जीता है लियोनेल मेसी ने। इसके बाद सर्वश्रेष्ठ फीफा महिला खिलाड़ी 2023 का पुरस्कार किसने जीता है? तो महिला में हो जाएगा एटाना बोनमती को, ठीक है। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए, श्री राम जन्मभूमि परिसर में रामलला का प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम कब किया गया था? तो ये जो किया गया था बाईस जनवरी 2024 को। इसके बाद है विश्व आर्थिक मंच की चौवनवीं वार्षिक बैठक का विषय क्या है? तो विश्वास का पुनर्निर्माण। इसके बाद है रानी मार्ग्रेथ द्वितीय के बाद डेनमार्क के नए राजा कौन नियुक्त हुए हैं? तो ये देखिए कौन हुए हैं, प्रिंस फ्रेडरिक एक्स। इसके बाद है भारत के सबसे लंबे पुल का नाम क्या है? तो सबसे लंबा पुल का जो नाम है नहान नहावा शोवा अटल सेतु, नहावा शोवा अटल सेतु और कहाँ है? मुंबई में बना है। इसके बाद है किस आतंकवादी समूह ने सोमालिया में संयुक्त राष्ट्र के हेलीकॉप्टर पर कब्जा किया है? तो ये कौन सा हो जाएगा? अल शबाब। इसके बाद है किस विशिष्ट कमांडो इकाई ने ऑपरेशन चलाया है? तो ये जो हो जाएगा मार्कोस ने, ठीक है। इसके बाद है देखिए हाल ही में सरकार द्वारा लॉन्च किया गया प्रेपराना प्रेरणा प्रेरणा क्या है? तो देखिए ये क्या हो जाएगा, एक अनुभवात्मक शिक्षण कार्यक्रम हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद देखिए एक जनवरी दो हज़ार एक जनवरी 2024 को ब्रिक्स समूह में सदस्य नए ब्रिक्स समूह में शामिल नए सदस्य कौन है? तो देखिए ये कौन हो जाएगा, ब्रिक्स में मिस्र हो जाएगा, इथोपिया हो जाएगा, ईरान हो जाएगा, सऊदी अरब हो जाएगा और संयुक्त अरब अमीरात हो जाएगा। कब से शामिल हुआ है? एक जनवरी 2024 से ब्रिक्स में शामिल हो गया, ठीक है। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए, यूजीसी ने किस डिग्री की मान्यता रद्द कर दी है? तो देखिए जो है एमफिल डिग्री की मान्यता रद्द कर दी है। इसके बाद है भारतीय नौसेना द्वारा कमीशन किए गए नवीनतम स्टील्थ गाइडेड मिसाइल विध्वंसक का नाम क्या है? तो ये हो जाएगा I N S Imphal हो जाएगा। इसके बाद है द्विपक्षीय श्रृंखला के लिए आईसीसी द्वारा नियुक्त पहली निष्पक्ष महिला अंपायर कौन बनी है? तो ये बन गए हैं सू रे, रेडफर्न। इसके बाद है देखिए किस महिला क्रिकेटर को दिसंबर 2023 के लिए ICC player of the month चुना गया है? तो ये जो होगा दीप्ति शर्मा को भारत का हो गया। और हाल ही में जारी ग्लोबल फायर पावर इंडेक्स 2024 में भारतीय सेना को दुनिया भर में कौन सा स्थान मिला है? तो ये हो जाएगा चौथा स्थान मिला है। इसके बाद है किस पुरुष क्रिकेटर को दिसंबर दो हज़ार चौबीस तेईस के लिए ICC player of the month चुना गया दिसंबर के लिए? तो ठीक है, दिसंबर के लिए चुना गया है पेट कमिंग्स को, कहाँ का है? ऑस्ट्रेलिया का हो जाएगा। और प्रतिवर्ष किस महापुरुष के जन्मदिन पर पूरे भारत में बारह जनवरी को राष्ट्रीय युवा दिवस मनाया जाता है? तो स्वामी विवेकानंद। इसके बाद हम बिम्स्टेक के नए महासचिव बनने वाले पहले भारतीय कौन है? तो बिम्स्टेक का जो है महासचिव बने हैं इंद्रमणि पांडे हो गया। इसके बाद अगला क्वेश्चन, गोल्डन ग्लोब अवार्ड 2024 में किसे बेस्ट मोशन फिल्म का पुरस्कार मिला है? ये हो जाएगा ओपेनहीमर का। और अरिंदम बागची के स्थान पर विदेश मंत्रालय के नए प्रवक्ता कौन बन गए हैं? तो ये बन गए हैं रणधीर जायसवाल। इसके बाद है सुप्रीम कोर्ट को कानूनी सेवा समाप्ति के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो ये बने हैं कौन? Justice B R Gavai. इसके बाद है तीन जनवरी 2024 के पूर्व भा-, पूरे भारत में सावित्रीबाई फूले की एक सौ तिरानवेवीं जयंती मनाई गई। वह कौन थी? तो वह जो है भारत की पहली महिला शिक्षिका थी। इसके बाद है पीएम विश्वकर्मा योजना लागू करने वाला भारत का पहला केंद्र शासित प्रदेश कौन बन गया है? तो ये बन गया है जम्मू और कश्मीर। और एक जनवरी 2024 को D R E D R E D R D O का कौन सा स्थापना दिवस मनाया गया? तो ये मनाया गया छियासठवां स्थापना दिवस। इसके बाद उत्तर प्रदेश के किस जिले में भारत का पहला कन्या सैनिक स्कूल खोला गया है? तो ये देखिए कहाँ खोला गया है, मथुरा में खोला गया है। इसके बाद देखिए सीआईएसएफ की पहली महिला प्रमुख कौन बनी है? तो ये बन गए हैं नीना सिंह बन गए हैं। इसके बाद देखिए उत्तर प्रदेश सरकार ने राज्य के किस शहर को भारत की पहली एआईसीटी के रूप में विकसित करने की घोषणा की है? तो ये की है किसको? लखनऊ को, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, अंतर्राष्ट्रीय टेबल टेनिस महासंघ यानी आईटीटीएफ की गवर्निंग बोर्ड में पहली भारतीय सदस्य कौन बन गई है? तो ये देखिए इसका जो बन गया है वीटा दानी बन गया है, ठीक है। इसके बाद अगला क्वेश्चन, किस खिलाड़ी ने नेशनल बैडमिंटन चैंपियनशिप 2023-24 में पुरुष एकल का खिताब जीता है? ये जीता है किसने? चिराग सेन ने। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए, किस खिलाड़ी ने नेशनल बैडमिंटन चैंपियनशिप 2023-24 में महिला एकल का खिताब जीता है? तो ये जीता है किसने? अनमोल खरब ने। इसके बाद केंद्र सरकार ने केरल में कृत्रिम रीफ इकाइयों की स्थापना के लिए कितने करोड़ रुपए आवंटित किए हैं? तो देखिए ये जो है कितने किए हैं? तो ये है 302 करोड़ रुपए आवंटित किए हैं। इसके बाद है महतारी वंदना योजना, यानी महतारी वंदना योजना किस राज्य द्वारा शुरू किया गया है? तो ये किया गया है छत्तीसगढ़ द्वारा, याद रखना है। इसके बाद है पीएम नरेंद्र मोदी ने आठ अमृत परियोजनाओं की शुरुआत महाराष्ट्र के किस शहर में किए हैं? तो ये किया है सोलापुर में। इसके बाद है एशिया के सबसे बड़े विमान विमानन एक्सपो विंग्स इंडिया 2024 का आयोजन कहाँ किया गया है? तो ये किया गया है हैदराबाद में। इसके बाद है विश्व आर्थिक मंच भारत के किस राज्य में स्वास्थ्य देखभाल और जीवन विज्ञान पर आधारित केंद्र स्थापित करेगा? तो ये करेगा कहाँ पे? तेलंगाना में।
इसके बाद भारत की पहली, भारत की पहली सौर ऊर्जा से चलने वाली नाव का संचालन किस नदी में किया जाएगा? तो ये किया जाएगा सरयू नदी में। इसके बाद है विश्वनाथ आनंद को पीछे छोड़ते हुए भारत के नंबर वन एक शतरंज खिलाड़ी कौन बन गए हैं? तो ये बन गए हैं कौन? रमेश बाबू प्रज्ञानंद। इसके बाद है असम का सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार सम्मान वैभव 2023 से किसे सम्मानित किया गया है? तो ये किया गया है रंजन गोगोई को। इसके बाद है देखिए हाल ही में भारतीय वायुसेना ने अपने किस जहाज से सेवामुक्त किया है? तो ये जो है कौन सा जहाज से सेवामुक्त किए हैं? चीता से। इसके बाद है देखिए कौन किससे मुक्त किया है? तो चीता से किया। इसके बाद है भारत ने लिथियम की खोज और खनन के लिए किस देश के साथ करारा किया है? तो ये देखिए अर्जेंटीना के साथ जो है करारा किए हैं। इसके बाद देखिए पचहत्तरवें एमी अवार्ड में सर्वश्रेष्ठ ड्रामा सीरीज का खिताब किसने जीता है? तो ये जीता है सक्सेशन ने। इसके बाद है समुद्री अभ्यास अयुत्या, अयुत्या भारत और किस देश की नौ नौसेना के बीच आयोजित किया जाता है? तो अयुत्या जो है भारत और थाईलैंड के बीच आयोजित किए जाती है। इसके बाद एशियाई शूटिंग चैंपियनशिप 2024 में पुरुषों की 25 मीटर स्टैंडर्ड पिस्टल इवेंट में किसने गोल्ड मेडल जीते हैं? तो ये जो हो जाएगा कौन? योगेश सिंह हो जाएगा। इसके बाद है secure, secure army, secure army mobile ecosystem संभव को किसने लॉन्च किया है? तो इसको जो लॉन्च किया है इंडियन आर्मी ने, ठीक है। इसके बाद है टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में डेढ़ सौ मैच खेलने वाले पहले पुरुष क्रिकेटर कौन बन गया है? तो पहले पुरुष क्रिकेटर जो है रोहित शर्मा बन गए हैं। इसके बाद है ओडीआई में सबसे तेज सात विकेट लेने वाले गेंदबाज कौन बन गए हैं? तो ये बन गए हैं कौन? वानिंग, वानिंदु हसरंगा, ठीक है, हसरंगा बन गए हैं। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए, महाराष्ट्र स्थित किस टाइगर रिजर्व को भारत के पहले डार्क स्काई पार्क का खिताब मिला है? तो ये मिला है पेंच टाइगर रिजर्व को, ठीक है। इसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन, हाल ही में किस बैंक ने सम्मान रुपे क्रेडिट कार्ड लॉन्च किया है? तो इंडसइंड बैंक ने, ठीक है। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए, इसके बाद स्वच्छ सर्वेक्षण 2023 में किन दो शहरों को सबसे स्वच्छ गंगा शहर अवार्ड मिला है? तो ये मिला है किसके? वाराणसी के और प्रयागराज को। इसके बाद है पीएम मोदी ने सत्ताईसवें राष्ट्रीय युवा महोत्सव का उद्घाटन कहाँ किया है? तो ये किया है नासिक में। और स्वच्छ सर्वेक्षण 2023 में एक लाख से अधिक आबादी की आबादी की कैटेगरी में सबसे स्वच्छ शहर का पुरस्कार किसे मिला है? तो ये मिला है इंदौर और सूरत को। इसके बाद है देखिए जाग्रोस, जाग्रोब ओपन 2024 कुश्ती टूर्नामेंट में किस भारतीय ने संतावन किलोग्राम कैटेगरी में गोल्ड, गोल्ड मेडल जीता है? तो यह है अमन सहरावत ने। इसके बाद है केंद्र सरकार ने रक्षा मंत्रालय में अतिरिक्त सचिव और महानिदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो समीर कुमार सिन्हा को नियुक्त किया गया है। और वाइब्रेंट गुजरात ग्लोबल समिट 2024 के मुख्य अतिथि कौन थे? तो ये कौन थे? तो ये होगा मोहम्मद बिन जायद अल नहान, ठीक है। इसके बाद देखिए आईआईटी मद्रास का नया कैंपस किस देश में शुरू किया जाएगा? तो यह कहाँ किया जाएगा? श्रीलंका में किया जाएगा। इसके बाद है कितने खिलाड़ी को अर्जुन अवार्ड से सम्मानित किया गया है? तो अर्जुन अवार्ड से जो है 26 खिलाड़ी को सम्मानित किया गया है। और किस राज्य में कॉलेज फगस फगथांसी मिशन की शुरुआत, कॉलेज फगथांसी मिशन की शुरुआत किया गया है? तो यह है मणिपुर में। इसके बाद हाल ही में चंब चंदुब्बी चंदुब्बी महोत्सव यानी चंदुब्बी महोत्सव किस राज्य में मनाया गया है? तो ये मनाया गया है असम में, याद रखना है।
इसके बाद है गोल्डन ग्लोब अवार्ड 2024 में सर्वश्रेष्ठ निर्देशक का अवार्ड किसे मिला है? ये मिला है क्रिस्टोफर नोलर, नोलर, नोलर को। इसके बाद एशियाई ओलंपिक क्वालिफाई में पुरुषों की 10 मीटर एयर पिस्टल टीम स्पर्धा का स्वर्ण पदक किस टीम ने जीता है? ये जीता है भारत ने। और अमृत धरोहर, धरोहर क्षमता निर्माण योजना के तहत किस झील पर प्रशिक्षण कार्यक्रम आयोजित किया गया है? तो ये कहाँ किया गया है? तो ये चिल्का झील पर, ठीक है। केंद्र सरकार ने पृथ्वी विज्ञान योजना के लिए कितने करोड़ आवंटित किए हैं? देखिए जो ये कितने करोड़ आवंटित किया है, सैंतालीस सौ संतानवे करोड़, याद रखना है। इसके बाद है अगला क्वेश्चन। इसके बाद है खेल मंत्री अनुराग ठाकुर ने कहाँ पर बीच गेम्स का उद्घाटन किया है? ये हो जाएगा घोघला बीच। कहाँ पे? घोघला बीच में। और किस राज्य के कादियाला घर कादियाला साड़ी को जीआई टैग मिला है, किस राज्य का है जो है? तो ये हो जाएगा पश्चिम बंगाल का। क्या हो जाएगा? कादियाला साड़ी। इसके बाद है प्रारंभिक आपदा चेतावनी के लिए राहत वाणी केंद्र का उद्घाटन किस राज्य में किया गया है? तो ये किया गया है उत्तर प्रदेश में। और हाल ही में स्वदेश दर्शन 2.0 योजना में किस वन्यजीव अभ्यारण्य को शामिल किया गया है? तो ये किया गया है डेबरीगढ़ वन्यजीव अभ्यारण्य। इसके बाद है किसे हाल ही में एम एस स्वामीनाथन पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो ये किया गया है बी आर कंबोज को। भारत, भारत कितने वर्षों के लिए संयुक्त राष्ट्र सांख्यिकी आयोग के सदस्य के रूप में अपना कार्यकाल शुरू किया है? यह चार वर्ष के लिए। और Scottish junior open squash under 19 खिताब किस खिलाड़ी ने जीता है? तो ये जीता है अनहात सिंह ने, अनहात सिंह ने जीता है। इसके बाद भारत का पहला पनडुब्बी पर्यटक किस राज्य में शुरू किया जाएगा? तो देखिए पहला पनडुब्बी पर्यटक जो है गुजरात में शुरू किया जाएगा। इसके बाद अग्निशामक सेवा, नागरिक सुरक्षा और होमगार्ड के महानिदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो यह है विवेक श्रीवास्तव को। इसके बाद है नौसेना में चीफ ऑफ मटेरियल का पदभार किसने ग्रहण किया है? यह ग्रहण किया है किरण देशमुख ने। अयोध्या जंक्शन का नाम बदलकर क्या रखा गया है? तो ये देखिए क्या रखा है, अयोध्या धाम रखा गया है। इसके बाद देखिए केंद्रीय कैबिनेट ने किस देश में भारत के महावाणिज्य दूतावास खोलने को मंजूरी मिला है? कहाँ पे? तो न्यूजीलैंड में। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए, किस राज्य में कार्बी युवा महोत्सव 2024 का आयोजन किया गया है? तो ये कहाँ हो जाएगा? असम में। इसके बाद है राष्ट्रीय बैडमिंटन चैंपियनशिप 2023 में महिला एकल का खिताब किसने जीता है? ये जीता है अनमोल खरब ने। इसके बाद है किस देश ने पेट्रोलियम निर्यातक देशों के संगठन ओपेक से बाहर निकलने का फैसला किया है? तो ये किया है अंगोला ने। और चेन्नई ग्रैंड मास्टर 2023 का खिताब किसने जीता है? ये जीता है डोम्माराजू गुकेश ने। इसके बाद है साहित्य अकादमी दो साहित्य अकादमी पुरस्कार 2023 में किस उपन्यासकार को उपन्यास रेक्वियम इन रागा जानकी हेतु अंग्रेजी भाषा का पुरस्कार मिला है? तो ये मिला है किसको? नीलम शरण गौड़ को। इसके बाद है किस क्रिकेट टीम ने विजय हजारे ट्रॉफी 2023 का खिताब जीता है? तो ये जीता है हरियाणा ने। और अगला क्वेश्चन, किस क्रिकेट टीम ने पुरुष अंडर 19 एशिया कप 2023 का खिताब जीता है? तो ये हो जाएगा बांग्लादेश। इसके बाद है चौबीस दशमलव सात पाँच करोड़ रुपये में खरीदे जाने वाले आईपीएल इतिहास के अब तक के सबसे महंगे खिलाड़ी कौन बन गए हैं? तो ये बन गया है मिचेल स्टार्क बन गया है ऑस्ट्रेलिया का। इसके बाद है मिस इंडिया यूएसए 2023 का खिताब किसने जीता है?
ये जीता है रिजुल मैनी ने। इसके बाद हाल ही में किस लेखक या लेखिका को व्यास सम्मान 2023 मिला है? तो ये मिला है किसको? पुष्पा भारती को। इसके बाद किस देश की महिला क्रिकेटर नाहिरा अख्तर को नवंबर 2023 के लिए ICC player of the month से सम्मानित किया गया है? तो यह है बांग्लादेश की। और किस पुरुष क्रिकेटर को नवंबर 2023 के लिए ICC player of the month से सम्मानित किया गया है? तो ये जो है ट्रेविस हेड हो जाएगा ऑस्ट्रेलिया का। इसके बाद है सियाचिन में तैनात होने वाले प्रथम महिला चिकित्सा अधिकारी कौन बनी है? ये बनी है गीतिका कौल। इसके बाद है भारतीय वानिकी अनुसंधान एवं परिषद शिक्षा परिषद की पहली महिला महानिदेशक कौन बन गया है? तो ये बन गया है कंचन देवी बन गई है। और एक दिसंबर को किस राज्य ने अपना इकसठवां स्थापना दिवस मनाया है? तो ये हो जाएगा नागालैंड। इसके बाद साहित्य अकादमी पुरस्कार 2023 में किस उपन्यासकार का उनके उपन्यास मुझे पहचानो, किसके लिए? मुझे पहचानो के लिए हिंदी भाषा का पुरस्कार मिला है? तो ये कौन हो जाएगा? संजीव को मिला है। इसके बाद भारत की पहली महिला सशस्त्र बल में सहायक डी कैंप यानी एडीसी कौन बनी है? तो ये बनी है मनीषा पाढ़ी। एक दिसंबर को बीएसएफ ने अपना कौन सा स्थापना दिवस मनाया है? ये मनाया है उनसठवां स्थापना दिवस। और भारत की पहली एयरपोर्ट महिला फायर फाइटर कौन बन गई है? तो ये बन गई है दिशा नायक। किस देश की टेनिस टीम ने डेविस कप 2023 का खिताब जीता है? तो ये जीता है इटली ने। और किस देश के अंकोरवाट मंदिर को दुनिया के आठवें अजूबों के रूप में घोषित किया गया है? ये हो जाएगा कंबोडिया। इसके बाद छब्बीस नवंबर एनसीसी का कौन सा स्थापना दिवस हो गया? तो ये हो जाएगा पचहत्तरवां स्थापना दिवस। इसके बाद किस एशियाई खेल को वर्ष 2024 के लिए अंतर्राष्ट्रीय चीनी संगठन का अध्यक्ष बनाया गया, यानी अंतर्राष्ट्रीय चीनी गठबंधन का अध्यक्ष बनाया गया है? ये हो जाएगा भारत को। इसके बाद हाल ही में भारतीय नौसेना ने किस जल क्षेत्र में स्वदेशी गाइडेड मिसाइल तैनात की है? तो ये कहाँ हो जाएगा? गल्फ ऑफ अडेन में। इसके बाद है खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2024 का आयोजन किया जाएगा, कहाँ किया जाएगा? तो ये किया जाएगा तमिलनाडु में। और F I H player of the year award से किसे सम्मानित किया गया है? तो ये जो हो जाएगा हार्दिक सिंह को। इसके बाद अगला क्वेश्चन, किस क्रिकेट खिलाड़ी को अर्जुन अवार्ड से सम्मानित किया जाएगा? तो ये हो जाएगा मोहम्मद शमी को। और पीएम विश्वकर्मा योजना के लिए कितने करोड़ रुपया आवंटित किए गए हैं? यह है तेरह हजार करोड़ रुपया। इसके बाद ये भूमि राशि पोर्टल किस मंत्रालय की एक महत्वपूर्ण पहल हो गया? तो ये हो जाएगा सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय। इसके बाद देखिए हाल ही में मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ट्रॉफी किसने जीता है? तो ये किसने जीता है? तो ये जीता है गुरु नानक देव विश्वविद्यालय अमृतसर ने। और अगला क्वेश्चन, राष्ट्रीय भूविज्ञान डेटा डिपोजिटरी पोर्टल को किसने लॉन्च किया है? तो ये लॉन्च किया है प्रहलाद जोशी ने। इसके बाद है भारत ने किस क्षेत्र में अपने पहले शीतकालीन वैज्ञानिक अभ्यास अभियान की शुरुआत की है? तो ये हो जाएगा आर्कटिक क्षेत्र की। और किसे हाल ही में भूटान के प्रतिष्ठित national order of merit golden medal से सम्मानित किया गया है? ये हो जाएगा पूनम खेत्रपाल को। इसके बाद हाल ही में किस बैंक ने इंफ्रास्ट्रक्चर बॉन्ड इश्यू के जरिए चौहत्तर सौ पच्चीस करोड़ रुपए जुटाए हैं? तो ये हो जाएगा H D F C bank. इसके बाद है मेजर ध्यानचंद खेल रत्न 2023 से किसे सम्मानित किया गया है?
ये किया गया है किसको? चिराग शेट्टी और सात्विक रेंकी रेड्डी को। इसके बाद है आईपीएल इतिहास के दूसरे सबसे महंगे खिलाड़ी बने पैट कमिंस को किस टीम ने खरीदा है? तो ये हो जाएगा सनराइज हैदराबाद। और पहले खेलो इंडिया पैरा गेम्स में किस राज्य ने सर्वाधिक पदक जीते हैं? तो ये जीते हैं कौन? हरियाणा ने जीते हैं। इसके बाद देखिए छत्तीसगढ़ राज्य विधानसभा का अध्यक्ष किसे चुना गया है? तो रमन सिंह को चुना गया है। और पीएम मोदी ने दुनिया के सबसे बड़े मेडिटेशन सेंटर स्वदेव महामंदिर का उद्घाटन किस शहर में किया है? तो ये किया है कहाँ पे? वाराणसी में किया है। इसके बाद हाल ही में किस देश के शासक के निधन के बाद भारत सरकार ने एक दिन का राजकीय शोक घोषित किया है? तो ये कहाँ का हो जाएगा? कुवैत के। इसके बाद है टेस्ट क्रिकेट में 500 या उससे अधिक विकेट लेने वाले दुनिया के आठवें गेंदबाज कौन बन गए हैं? तो ये है नाथन लियोन बन गए हैं, ठीक है। इसके बाद है इजराइल ने किसे भारत में नए राजदूत के रूप में नियुक्त किया है? इजराइल ने किसे भारत में नए राजदूत के रूप में नियुक्त किया है? तो याद रखना रूबेन अजार को। इसके बाद किस भारतीय ने हाल ही में अंटार्कटिका की सबसे ऊंची मोटी माउंट विंसन पर सफल चढ़ाई की है? तो ये हो जाएगा शेख हसन खान। इसके बाद आईपीएल टीम मुंबई इंडियंस का कप्तान किसे नियुक्त किया गया है? हार्दिक पांड्या को। और fast track craft I N S Tarmugi को किस नौ नौसेना डॉकयार्ड पर कमीशन किया गया है? तो ये हो जाएगा विशाखापत्तनम डॉकयार्ड। इसके बाद है बीसीसीआई ने हाल ही में किस पूर्व क्रिकेटर को जर्सी को रिटायर करने का फैसला किया है? तो ये जो है एम एस धोनी का। और United World Wrestling Rising Star of the Year 2023 के रूप में किसे नामित किया गया है? तो ये किया गया है अं-, अंतिम पंघाल को। इसके बाद है भारत के चौरासीवां ग्रैंड मास्टर कौन बन गए हैं? तो ये बन गए हैं वैशाली रमेश बाबू, ठीक है, वैशाली रमेश बाबू। और तिरुवल्लुर को समर्पित प्रतिमा का अनावरण कहाँ किया गया है? तो ये किया गया है फ्रांस में। इसके बाद साल 2023 में गूगल के टॉप 10 ट्रेंडिंग एथलीटों के लिस्ट में एकलौते भारतीय क्रिकेटर कौन हो गया है? तो ये हो जाएगा शुभम गिल हो जाएगा। इसके बाद देखिए टीएमसी के किस सांसद को संसद के शीतकालीन सत्र की शेष अवधि तक राज्यसभा से निलंबित कर दिया गया है? तो यह है डेरेक ओ ब्रायन को। और किस ब्रिटिश भारतीय संगीतकार को 2024 बुकर पुरस्कार निर्णायक पैनल में शामिल किया गया है? तो ये किया गया है निहित साहनी को। इसके बाद समुदायों को नेतृत्व करने दो, यानी समुदायों को नेतृत्व करने दो विषय के साथ एक दिसंबर का कौन सा दिवस मनाया गया? तो ये मनाया गया विश्व एड्स दिवस मनाया गया। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए, सियाचिन ग्लेशियर के ऑपरेशनल पोस्ट पर तैनात होने वाली पहली मेडिकल महिला ऑफिसर कौन बन गई है? तो ये बन गई है फातिमा वसीम बन गई है। और किस अभिनेत्री को इटली के प्रतिष्ठित नागरिक सम्मान Order of Merit of the Italian Republic से सम्मानित किया गया है? तो ये किया गया है किरण बेदी को। इसके बाद अंतर्राष्ट्रीय लैंगिक समानता पुरस्कार 2023 से किस देश की एनजीओ को सम्मानित किया गया है? तो ये किया गया है अफगानिस्तान को। और गेंद के लिहाज से टी ट्वेंटी आई में सबसे तेज 2000 रन बनाने वाले बल्लेबाज कौन बन गए हैं? तो ये बन गए हैं सूर्य कुमार यादव। इसके बाद है आईएमएफ ने अर्थव्यवस्था में सुधार के लिए श्रीलंका को कितने मिलियन अमेरिकी डॉलर की सहायता प्रदान की है? तो यह है तीन सौ सैंतीस मिलियन। और पद्मपाणि लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से किसे सम्मानित किया गया है? जावेद अख्तर को। इसके बाद है इंटरनेशनल एंटी करप्शन चैंपियनशिप के रूप में किसे नामित किया गया है?
निखिल डे को। और वार्षिक सार अमरतल्ला तोग्या महोत्सव किस राज्य में मनाया गया है? तो ये मनाया गया है अरुणाचल प्रदेश में। इसके बाद है global partnership on artificial intelligence शिखर सम्मेलन का आयोजन कहाँ किया गया है? तो ये किया गया है नई दिल्ली में। इसके बाद है संयुक्त सैन्य अभ्यास विन बैक्स तेईस का आयोजन किस आयोजन भारत और किस देश के मध्य आयोजित किया जाता है? बिनबैक्स जो देखिए बिनबैक्स किसके साथ होता है? तो ये होता है वियतनाम के साथ। इसके बाद है विकसित भारत दो हज़ार सैंतालीस वॉइस ऑफ यूथ पहल किसने शुरू किया है? तो ये किया है नरेंद्र मोदी ने। और world association of investment promotion agency का विश्व निवेश सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया है? तो ये किया गया है नई दिल्ली में। इसके बाद है क्लाइमेट चेंज परफॉर्मेंस इंडेक्स 2023 में भारत की रैंक क्या है? तो भारत की रैंक सातवां है। हाल ही में जारी ग्लोबल पोल्यूशन रैंकिंग में कौन सा शहर शीर्ष पर रहा है? तो ये रहा है लाहौर। इसके बाद है गूगल की पेरेंट कंपनी अल्फाबेट ने कौन सा advance AI launch AI launch किया है? तो ये कौन सा किया है? तो ये किया है जेमिनी, ठीक है। इसके बाद है जयपुर वैक्स म्यूजियम में किसकी प्रतिमा का अनावरण किया गया है? तो ये किया गया है डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के। इसके बाद है किस केंद्रीय मंत्री को कृषि मंत्रालय का अतिरिक्त अतिरिक्त प्रभार दिया गया है? तो यह है अर्जुन मुंडा को। इसके बाद है किसे Time magazine of personal of the year से नामित किया गया है? तो ये किया गया है टेलर स्विफ्ट को, ठीक है। किसको? Taylor Swift. इसके बाद है किस राज्य के गरबा नृत्य को यूनेस्को के अमूर्त सांस्कृतिक विरासत की लिस्ट में शामिल किया गया है? तो ये किस राज्य का हो जाएगा? गुजरात राज्य का हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद है नासा के मार्स रो, रोवर को ऑपरेट करने वाली पहली भारतीय कौन बन गई है? पहली भारतीय पहली भारतीय जो बन गए हैं कौन? ये हो जाएगा अक्षता अक्षता कृष्णमूर्ति। इसके बाद है हाल ही में टाइम मैगजीन ने किसे सीईओ ऑफ द ईयर चुना है? तो सीईओ ऑफ द ईयर के जो है सैम ऑल्टमैन को चुना गया है। इसके बाद है किस बैंक ने सोलर प्रोजेक्ट के लिए जर्मन विकास बैंक के साथ लाइन ऑफ क्रेडिट पर हस्ताक्षर किए हैं? तो ये हो जाएगा भारतीय स्टेट बैंक। इसके बाद है किस देश में के मेरोपी ज्वालामुखी यानी के मेरोपी ज्वालामुखी हाल ही में विस्फोट हो गया है? तो ये कहाँ का है? तो इंडोनेशिया में हो जाएगा। इसके बाद है देखिए मेरा गांव मेरी धरोहर प्रोजेक्ट किस मंत्रालय से संबंधित हो जाएगा? तो ये हो जाएगा सांस्कृतिक मंत्रालय। और पहले सर्वेक्षण पोत पहले सर्वेक्षण पोत जो है संध्या को भारतीय नौसेना को सौंपा गया है। इसका निर्माण किसने किया है? तो इसका निर्माण किया है garden reach ship builders and engineering Kolkata के द्वारा किया गया है। छह दिसंबर को भारत रत्न डॉक्टर भीमराव अंबेडकर को कौन सा महापरिनिर्वाण दिवस मनाया गया? तो ये हो जाएगा छियासीवा हो जाएगा। और प्रो कबड्डी लीग की पटना पायरेट्स टीम का टाइटल स्पॉन्सर कौन बन गया है? तो ये बन गया है बिहार सरकार। इसके बाद भारतीय मूल के किस उपन्यासकार को सिंगर के सर्वोच्च कला सम्मान से सम्मानित किया गया है? तो ये हो जाएगा मीरा चंद को। इसके बाद अगला क्वेश्चन, किस केंद्रीय मंत्री ने cardio pulmonary cardio pulmonary resuscitation यानी सी पी आर पर सीपीआर पर राष्ट्रव्यापी जन जागरूकता अभियान शुरू किया है? तो ये कौन सा हो जाएगा? डॉक्टर मनसुख मांडविया। इसके बाद हाल ही में भारत की तीसरी महिला ग्रैंड मास्टर कौन बन गई है? तो महिला की बात कर रहे हैं तो ये वैशाली रमेश बाबू। और दुनिया के पहले पोर्टेबल हॉस्पिटल का उद्घाटन कहाँ किया गया है? तो ये किया गया है गुरुग्राम में। इसके बाद है समृद्धि कन्वेंस नामक deep tech deep tech startup प्रोत्साहन अभियान शुरू किया गया है। ये कहाँ किया गया है? आईआईटी रोपड़ में। और इंटरनेशनल मैरीटाइम ऑर्गेनाइजेशन के लिए भारत को फिर से चुना गया है। इसका मुख्यालय कहाँ हो गया? तो इसका मुख्यालय लंदन में हो गया। इसके बाद है भारतीय रेल ने रेल पटरियों पर हाथियों से होने वाली दुर्घटना को रोकने के लिए कौन सा तकनीकी पेश की है? ये तकनीक का नाम है गजराज सुरक्षा। इसके बाद है कोप 28 समिट का आयोजन कहाँ किया गया है? तो ये किया गया है दुबई में। और हाल ही में हॉर्नबिल फेस्टिवल का आयोजन कहाँ किया गया है? तो ये किया गया है नागालैंड में। इसके बाद है पीएम मोदी ने एक दस हजारवें जन औषधि केंद्र का उद्घाटन कहाँ किया गया है? तो ये किया गया है देवघर में। सीनियर पुरुष हॉकी हॉकी चैंपियनशिप किसने जीता है? तो ये हुआ पंजाब ने जीता है। इसके बाद है एक्सपो 2030 वर्ल्ड फेयर का आयोजन किस शहर में किया जाएगा? तो ये किया जाएगा कहाँ पे? रियाद में। और किस हॉलीवुड अभिनेता को Satyajit Ray life time achievement award से सम्मानित किया गया है? तो ये हो जाएगा माइकल डगलस को। इसके बाद है केंद्रीय मंत्रिमंडल ने गरीब कल्याण उद्यान कार्यक्रम को कितने वर्षों के लिए बढ़ा दिया है? तो यह है पाँच वर्षों के लिए। और भारत के पहले दूरसंचार उत्कृष्टता केंद्र की शुरुआत किस राज्य में की जाएगी? ये की जाएगी उत्तर प्रदेश में। इसके बाद है चालीसवें कोस्ट गार्ड कमांडेंट का सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया है? तो ये किया गया है कहाँ पे? ये किया गया है नई दिल्ली में किया गया है। इसके बाद है देखिए आईसीसी पुरुष टी ट्वेंटी विश्व कप 2024 के लिए अफ्रीकी देश से किस टीम ने क्वालिफाई किया है? तो ये किया है कौन सा? युगांडा ने किया है। इसके बाद है चक्रवात माइक माइकोंग को किस देश ने नाम दिया है? तो ये नाम देने वाला म्यांमार हो गया। और हेल्थ केयर संचार में उत्कृष्ट योगदान के लिए पीआरएसआई नेशनल अवार्ड से किसे सम्मानित किया गया है? ये किया गया है सुंगुन सुगंती सुंदरराजन। इसके बाद है यौन अपराधों से जुड़े मामलों के लिए बने फास्ट ट्रैक स्पेशल कोर्ट को अगले कितने वर्षों तक जारी रखने की मंजूरी दी है? तो ये जो हो जाएगा तीन वर्षों मतलब रखने की मंजूरी दी है। इसके बाद है खेलो इंडिया पैरा गेम्स 2023 का शुभंकर क्या है? तो उजाला हो जाएगा, ठीक है, उज्ज्वला हो जाएगा। और किसे हाल ही में दक्षिण अफ्रीका की महिला क्रिकेट टीम के तीनों फॉर्मेट का कप्तान बनाया गया है? तो ये हो जाएगा लायरा वॉलवाट हो जाएगा। इसके बाद है शोधकर्ताओं ने हाल ही में किस टाइगर रिजर्व में एक नए पौधे की प्रजाति की खोज की है? तो ये हो जाएगा कलक्कड़ मुंडन थुरई टाइगर रिजर्व, ठीक है।
चार सौ एक का देखिए, किस भाषा के लेखक पेरुमल मुरुगु ने वर्ष 2023 का जेसीबी अवार्ड जीता है? तो ये किस भाषा का है? तो ये जो हो जाएगा तमिल भाषा का हो गया, ठीक है। इसके बाद देखिए, किस आयरिश लेखक ने उपन्यास पैगंबर सॉन्ग्स के लिए बुकर पुरस्कार 2023 जीता है? तो ये हो जाएगा पॉल लीच। इसके बाद है ईमी अवार्ड जीतने वाली प्रथम भारतीय महिला कौन बनी है? तो एमी अवार्ड जीतने वाली एकता कपूर बन गई है। इसके बाद किस सुंदरी ने बहत्तरवीं मिस यूनिवर्स 2023 का खिताब जीता है? तो ये कौन सा हो जाएगा? ये हो जाएगा सेनिस प्लासिनियोस। कहाँ का हो जाएगा? ये निकारागुआ का हो गया। इसके बाद है इंडियन इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल में इंटरनेशनल जूरी पैलेस की अध्यक्षता किसने की है? तो ये किया है किसने? शेखर कपूर ने। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए, हाल ही में कौन एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट मैच में सबसे ज़्यादा शतक यानी पचास जोड़ पचास जोड़ने वाले खिलाड़ी बन गए हैं? तो ये बन गया है विराट कोहली और भारत से संबंधित हो गया। इसके बाद है ओपन एआई के सीईओ कौन बने हैं? तो ओपन एआई का सीईओ जो है सैम अल्टमैन बने हैं। इसके बाद हाल ही में आईसीसी हॉल ऑफ फेम में शामिल होने वाले प्रथम भारतीय महिला क्रिकेटर कौन बनी है? तो ये बन गई है कौन? डायना एडुलजी। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए, केंद्रीय जांच ब्यूरो सीबीआई ने सीबीआई के नए संयुक्त निर्देशक कौन बन गए हैं? तो ये बन गए हैं कौन? बी चंद्रशेखर। इसके बाद है पोलिश पे कंपनी डिक्टाडोर ने दुनिया की पहली ए आई सी ओ नियुक्त किए हैं, इसका नाम क्या है? तो इसका नाम जो हो जाएगा मीका। इसके बाद है देखिए, किस महिला क्रिकेटर को अक्टूबर 2023 के लिए ICC player of the month से सम्मानित किया गया है? तो ये क्या हीली मैथ्यूज, कहाँ का है? वेस्ट इंडीज का हो गया। भारत में पहले अंतर्राष्ट्रीय क्रूज लाइनर कोस्टा सेरेना के डोमेस्टिक सेलिंग का उद्घाटन किसने किया है? तो ये किया है सर्बानंद सोनोवाल ने। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए, 9 नवंबर को भारत के किस राज्य ने अपना स्थापना दिवस मनाया है? ये हो जाएगा झारखंड। झारखंड की स्थापना 9 जनवरी 2000 ईस्वी को हुआ था। इसके बाद है संयुक्त सैन्य अभ्यास एक्सरसाइज मित्र शक्ति 2023 का आयोजन भारत और किस देश के साथ किया जाता है? तो ये देखिए, ये का किया जाता है श्रीलंका के साथ किया जाता है। इसके बाद है किस टीम ने सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी 2023 का खिताब जीता है? तो ये जीता है पंजाब ने। और अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन यानी आईएसए का पंचानवेवां सदस्य कौन देश बन गया है? तो ये बन गया है चिली। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए 417 नंबर, किस हॉकी टीम ने world women Asian championship trophy 2023 का खिताब जीता है? तो ये जीता है भारत ने। और भारत के पहले दलित मुख्य सूचना आयुक्त सीआईसी कौन बने हैं? तो दलित के बारे में बोल रहा है तो हीरालाल सामरिया। इसके बाद हाल ही में कौन अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में टाइम आउट के कारण आउट होने वाले प्रथम बल्लेबाज बन गए हैं? तो ये बन गए हैं एन एंजेलो मैथ्यूज, कहाँ का है? तो श्रीलंका का है, ठीक है। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए, किस भारतीय मूल किस भारतीय मूल की लेखिका को ब्रिटिश एकेडमी बुक प्राइज 2023 से सम्मानित किया गया है? तो ये हो जाएगा नंदिनी दास को। इसके बाद बाल विज्ञान महोत्सव का उद्घाटन किसने किया है? तो ये किसने किया है? ये किया है डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने। वर्ष 2023 के रोहिणी नैयर पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? तो ये किया गया है दीनानाथ राजपूत को। इसके बाद हाल ही में जारी वर्ष 2023 के हुनरू इंडिया परोपकारी सूची में किसे शीर्ष स्थान पर रखा गया है? तो ये है शिव नादर को रखा गया है। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए, फीफा पुरुष विश्व कप 2034 की मेजबानी कौन सा देश करेगा? तो देखिए ये जो कह रहा है 2034 की बात, तो ये होगा सऊदी अरब। इसके बाद है 1 नवंबर 2023 को 7 राज्यों और 2 केंद्र शासित प्रदेशों का स्थापना दिवस मनाया गया। इनमें से कौन सा राज्य शामिल नहीं है? तो देखिए इसका जो आंसर हो जाएगा राजस्थान हो जाएगा। केरल में भी मनाया गया है 1 नवंबर को, इसके बाद मध्य प्रदेश और इसके बाद हरियाणा, यानी राजस्थान में नहीं मनाया गया है। इसके बाद देखिए किस महिला फुटबॉलर ने वर्ष 2023 का बेलन डी और पुरस्कार जीता है? तो ये हो जाएगा एतेना बोनमाती। इसके बाद हाल ही में वनडे विश्व कप में सबसे तेज शतक यानी 40 बॉल में लगाने वाले बल्लेबाज कौन बन गए हैं? तो ये बन गए हैं ग्लेन मैक्सवेल। इसके बाद 15 नवंबर 2023 को किस राज्य का स्थापना दिवस मनाया गया है? ये हो जाएगा झारखंड का। इसके बाद है अगला क्वेश्चन, हाल ही में संयुक्त सैन्य अभ्यास सूर्य किरण भारत और किस देश के बीच आयोजन किया गया है? तो ये किया गया है नेपाल के साथ। और अगला क्वेश्चन, आईएसआर ने अधिक उपज देने वाले काली मिर्च की किस्म काली मिर्च की किस्म को विकसित किया है, उसे क्या नाम दिया गया था? देखिए काली मिर्च का जो है किस्म विकसित किया गया है जिसका नाम चंद्रा दिया गया है। इसके बाद हाल ही में भारत के महासर्वेक्षक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो ये किया गया हितेश कुमार। और प्रतिवर्ष अंतर्राष्ट्रीय सहिष्णुता दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है 16 नवंबर को। इसके बाद है नेशनल मेटर मेटलर्जिस्ट अवार्ड से किसे सम्मानित किया गया है? तो ये किया है डॉक्टर देवाशीष भट्टाचार्य। और किस किस पुरुष क्रिकेटर को अक्टूबर 2023 के लिए ICC player of the month से सम्मानित किया गया है? तो ये किया है रचिन रविंद्र। इसके बाद हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री ने किस शहर में विद्या समीक्षा केंद्र का उद्घाटन किया है? तो ये देखिए, ये किया गया है शिमला में। और India USA defence acceleration system की पहली निदेशक बैठक का आयोजन कहाँ किया गया है? ये किया गया है नई दिल्ली में। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए, पाकिस्तान के सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार से सम्मानित होने वाले चौथे भारतीय कौन बन गए हैं? तो ये बन गया है डॉक्टर सैयदना मुफदल सैफुद्दीन, ठीक है, याद रखना है, सैफुद्दीन बन गया है। इसके बाद है सुप्रीम कोर्ट की पहली महिला जज कौन थी जिनका हाल ही में निधन हो गया है? तो इसका नाम है फातिमा बीवी। इसके बाद है महिलाओं की सुरक्षा के लिए किस राज्य सरकार ने हाल ही में सेफ सिटी प्रोजेक्ट शुरू किया है? तो ये जो है उत्तर प्रदेश ने शुरू किया है। इसके बाद है दुनिया के सबसे बड़े एकल साइट और ऊर्जा संयंत्र का उद्घाटन किस देश ने किया गया है? किस देश में किया गया है? तो यह है संयुक्त अरब अमीरात में। और संयुक्त सैन्य अभ्यास ये जो है ऑस्ट्रा हिंद 2023 भारत और किस देश के बीच आयोजन किया गया है? तो ऑस्ट्रा हिंद जो है ऑस्ट्रेलिया के साथ आयोजन किया जाता है। इसके बाद है बंगा बंगाल के ब्रांड एम्बेसडर के रूप में किसे चुना गया है? तो ये जो चुना गया है सौरभ गांगुली को। इसके बाद है प्रतिवर्ष 11 नवंबर को पूरे भारत में किस व्यक्ति के जन्मदिन पर राष्ट्रीय शिक्षा दिवस मनाया जाता है? तो यह है डॉक्टर अबुल कलाम आज़ाद, ठीक है। ये जो है शिक्षा दिवस कब मनाया जाता है? तो ग्यारह नवंबर को याद रखना है। इसके बाद है आईसीसी पुरस्कार अंडर नाइनटीन क्रिकेट विश्व कप 2024 का आयोजन किस देश में किया जाएगा? तो ये जो किया जाएगा दक्षिण अफ्रीका में। इसके बाद है राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने नए भारत के लिए नई शिक्षा नाम से राष्ट्रीय शिक्षा अभियान की शुरुआत की है। कहाँ से की है? तो ये जो हो जाएगा उड़ीसा से की है। इसके बाद है जम्मू कश्मीर के किस जिले के केसर को जीआई टैग दिया गया है? तो सबसे ज़्यादा जो केसर उपजता है जम्मू कश्मीर में, और किस जिले में? किश्तवाड़ जिले में, ठीक है। इसके बाद है भारत के किस भारत ने किस देश के साथ फिर से ई वीज़ा सेवाएं शुरू कर दी है? तो यह है कनाडा के साथ। इसके बाद है सैन्य एक्सरसाइज ब्रज प्रहार यानी वज्र प्रहार भारत और किस देश के बीच आयोजित किया जाता है? ये किया जाता है यूएसए के बीच। इसके बाद है अगला क्वेश्चन देखिए, Atal innovation mission circular economic startup को आगे बढ़ाने के लिए किस देश के साथ समझौता किया गया है? तो ये ऑस्ट्रेलिया के साथ किया गया है। इसके बाद है ग्लोबल फिशरीज कॉन्फ्रेंस इंडिया 2023 का आयोजन कहाँ किया गया है? तो ये किया गया है गुजरात में। इसके बाद अगला क्वेश्चन, इंटरनेशनल एमी अवार्ड जीतने वाले पहले भारतीय कौन बन गए हैं? तो ये बन गया है वीरदास। इसके बाद श्रीलंका के त्रिंकोमाली में भारतीय स्टेट बैंक की शाखा का उद्घाटन किसने किया है? तो ये किया है निर्मला सीतारमन ने। इसके बाद है चौवनवें भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव कहाँ आयोजित किया गया है? तो इसका जो आयोजन किया गया है गोवा में किया गया है। इसके बाद देखिए आईसीसी पुरुष क्रिकेट कप 2023 का टाइटल किस टीम ने जीता है? तो ये जीता है ऑस्ट्रेलिया ने। इसके बाद इंदिरा गांधी शांति पुरस्कार 2022 से किसे सम्मानित किया गया है? तो ये जो किया गया है इसका हो गया इंडियन मेडिकल एसोसिएशन और भारतीय प्रशिक्षित नर्स एसोसिएशन, यानी बी और सी दोनों हो जाएगा, इसका आंसर डी हो जाएगा। इसके बाद है वनडे क्रिकेट में सबसे तेज विकेट यानी 100 लेने वाले, सबसे तेज 100 विकेट लेने वाले तेज गेंदबाज कौन बन गए हैं? तो ये बन गए हैं शाहीन अफरीदी। इसके बाद आईसीसी पुरुष क्रिकेट विश्व कप 2023 में प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट का खिताब किस खिलाड़ी ने जीता है? तो ये जीता है विराट कोहली ने। इसके बाद है भारत अंतर्राष्ट्रीय यानी भारत अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव 2023 का आयोजन कहाँ किया गया है? तो ये जो किया गया है फरीदाबाद। इसके बाद है माउंट एवरेस्ट के पास 21,500 फीट से स्काई ड्राइव करने वाली पहली महिला कौन बन गई है? तो यह है शीतल महाजन बन गई है। इसके बाद अगला क्वेश्चन, भारतीय रेलवे की वन स्टेशन वन प्रोडक्ट पहल पर अब कितने आ, अब कितने स्टेशनों पर चालू किया गया है? वन स्टेशन वन प्रोडक्ट जो है कितने स्टेशन पर चालू किया गया है? तो यह है दस एक हज़ार सैंतीस। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए, हाल ही में आईसीसी ने किस देश के क्रिकेट बोर्ड को निलंबित कर दिया है? तो ये जो है श्रीलंका को निलंबित कर दिया है। यूनेस्को ने भारत के किस शहर को संगीत का शहर घोषित किया गया है? यह है ग्वालियर को घोषित किया है। इसके बाद रेलटेल ने दूरसंचार, आईटी और रेलवे सिग्नलिंग प्रोजेक्ट के लिए किसके साथ समझौता किए हैं? तो ये किया है I R R E C limited, R E C limited, R E C limited के साथ किया है। इसके बाद भारतीय तटरक्षक बल के किस जहाज को सेवामुक्त कर दिया गया है? तो ये किया है संग्राम। इसके बाद अगला क्वेश्चन, प्रसिद्ध फुटबॉलर लियोनेल मेसी को अब तक कौन सी बार बैलन डी और पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो ये देखिए, ये जो हो जाएगा इसको छठी बार, इसको जो है आठवीं बार मिला है, छठी बार नहीं होगा, इसका आंसर क्या हो जाएगा? आठवीं बार मिला है। इसके बाद अगला क्वेश्चन, भारत ने कम दूरी की किस बैलिस्टिक बैलिस्टिक मिसाइल का सफल परीक्षण किया गया है? तो ये किया गया है प्रलय का। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए, भारतीय रेलवे किसके सहयोग से भारत गौरव पर्यटन ट्रेन की शुरुआत करने जा रहा है? तो ये करने जा रहा है आई I R C T C के साथ। इसके बाद है किस राज्य सरकार ने हाल ही में निर्यात को बढ़ावा देने के लिए राज्य की पहली निर्यात प्रोत्साहन नीति को मंजूरी दी है? तो ये किसने किया है? तो महाराष्ट्र सरकार ने किया है। इसके बाद देखिए, राष्ट्रीय जन सहयोग एवं बाल विकास संस्था ने किस शहर में पोषण भी पढ़ाई भी यानी पोषण भी और पढ़ाई भी कार्यक्रम का आयोजन किया है? तो पोषण भी पढ़ाई हो, हो, हो जाएगा, कौन सा शहर हो जाएगा? इंदौर हो जाएगा। इसके बाद है सैंतीसवें राष्ट्रीय खेलों में शीर्ष स्थान किसने हासिल किया है? तो ये देखिए महाराष्ट्र ने हासिल किया है। और 8 नवंबर 2023 को दुनिया भर में मनाए गए विश्व रेडियोग्राफी दिवस की थीम क्या रखी गई है? तो विश्व रेडियोग्राफी दिवस का जो थीम है सेल, सेलिब्रेटिंग पेटेंट सेफ्टी, ठीक है, सेलिब्रेटिंग पेटेंट सेफ्टी रखा गया है, यानी इसका आंसर बी हो जाएगा। इसके बाद वनडे विश्व कप इतिहास में सबसे तेज दोहरा शतक लगाने वाले बल्लेबाज कौन बन गए हैं? तो ये बन गए हैं ग्लेन मैक्सवेल बन गए हैं। इसके बाद लॉन टेनिस में किस खिलाड़ी ने पेरिस मास्टर्स का खिताब जीता है? तो ये जीता है नोवाक जोकोविच। इसके बाद किस राज्य सरकार ने हाल ही में हाल ही में प्रोजेक्ट डॉल्फिन को लागू करने का आदेश जारी किया गया है? तो ये कौन सा हो जाएगा? ये हो जाएगा तमिलनाडु। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए, कृषि एवं किसान कल्याण विभाग ने किसके साथ मिलकर कृषि चौबीस गुने सात प्लेटफॉर्म को विकसित किया है, यानी चौबीसों घंटा? तो यह है वाधन वाधवानी इंस्टीट्यूट के साथ, ठीक है, कौन सा हो जाएगा? वाधवानी इंस्टीट्यूट। इसके बाद है फिडे महिला ग्रैंड स्विस 2023 का टाइटल भारत के किस चेस खिलाड़ी ने जीता है? तो ये जीता है देखिए आर वैशाली ने जीता है, इसका आंसर डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, 2025 में 24वीं एशियाई तीरंदाजी चैंपियनशिप की मेजबानी कौन सा देश करेगा? तो देखिए 2025 की बात कर रहा है, इसका जो हो जाएगा बांग्लादेश करेगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, हाल ही में किस क्षेत्र में गेको की एक नई प्रजाति की खोज की गई है? ठीक है, तो गेको कहाँ किया गया है? पश्चिमी घाट में किया गया है। और भारत में भारत में हाल ही में किस देश के साथ मोबिलिटी एंड माइग्रेशन एग्रीमेंट पर हस्ताक्षर किया गया है? तो यह है इटली के साथ किया गया है। इसके बाद है वनडे विश्व कप इतिहास में सर्वाधिक विकेट लेने वाले गेंदबाज कौन बन गया है? तो ये बन गया है मोहम्मद शमी। और चुनाव आयोग ने चुनावी सक्षमता को बढ़ावा देने के लिए किसके साथ समझौता किए हैं? तो ये किया है शिक्षा मंत्रालय के साथ समझौता। इसके बाद है एडीपी ने भारतीय कृषि उत्पादकों को निर्यात को बढ़ावा देने के लिए किसके साथ समझौता किए हैं? तो ये किया है लुलु हाइपर मार्केट के साथ। इसके बाद है एशियाई शूटिंग चैंपियनशिप 2023 में पुरुषों की 50 मीटर राइफल यानी थ्री पी इन्वेट में कितने स्वर्ण पदक जीते हैं? तो ये जीते हैं ऐश्वर्या प्रताप सिंह तोमर ने जीते हैं। इसके बाद भारत के किस स्टेडियम में महान क्रिकेटर खिलाड़ी सचिन तेंदुलकर की प्रतिमा का अनावरण किया गया है? तो ये किया गया है वानखेड़े स्टेडियम मुंबई में। इसके बाद किस देश ने हाल ही में भारतीय भारतीयों को बिना वीजा यात्रा करने की सुविधा प्रदान की है? तो ये हो जाएगा थाईलैंड। इसके बाद है ब्यूटी वर्ल्ड मिडिल ईस्ट 2023 की मेजबानी कौन सा शहर करेगा? तो ये कौन सा शहर करेगा? दुबई करेगा। इसके बाद हाल ही में किस ड्रोन को डीजीसीए ने सर्टिफिकेट प्राप्त किया है? तो ये ड्रोन का क्या नाम है? Throttle aerospace system. इसके बाद देखिए विश्व का पहला एआई सेफ्टी समिट किस देश में आयोजित किया गया है? ये किया गया है ब्रिटेन में। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए, इंग्लैंड के किस क्रिकेटर ने विश्व कप 2023 के बाद इंटरनेशनल क्रिकेट से संन्यास लेने की घोषणा किया है? तो डेविड विली ने। और क्रिकेट से जुड़े वैज बॉल शब्द को हाल ही में किस डिक्शनरी से जोड़ा गया है? ये जोड़ा गया है कोलिंस से। इसके बाद है चौथे एशियाई पैरा खेलों में भारत ने कुल कितने पदक जीते हैं? तो ये जीते हैं 111 पदक जीते हैं। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए, कलकत्ता नाइट राइडर ने किसे अपना नया मेंटर नियुक्त किया गया है? तो ये किया है किसको? गौतम गंभीर को नियुक्त किया गया है। इसके बाद है जलवायु परिवर्तन विशेषज्ञ प्रोफेसर सलीमुल हक का निधन हो गया है। वह किस देश के निवासी थे? तो ये जो थे बांग्लादेश के निवासी थे। इसके बाद अगला question, financial action task force ने हाल ही में किस देश को अपनी ग्रे लिस्ट से हटाया है? तो देखिए अल्बानिया को जो है हटा दिया गया है। और केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने किस राज्य में बारह जीएसटी सेवा केंद्रों को लॉन्च किया है? ये हो जाएगा गुजरात में। इसके बाद है एशियाई शूटिंग चैंपियनशिप में किस भारतीय शूटर ने भारत के लिए ग्यारहवां पेरिस ओलंपिक कोटा हासिल किया है? तो ये हो जाएगा कौन होगा? मनु भास्कर ने। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए, एयरबस ने भारतीय एरोस्पेस क्षेत्र में प्रतिभा विकास को बढ़ावा देने के लिए किस आईआईटी के साथ समझौता किए हैं? ये देखिए किसके साथ किया है? आईआईटी कानपुर के साथ समझौता किए हैं। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए, इंडियन मोबाइल कांग्रेस के सातवें संस्करण का आयोजन कहाँ किया गया है? तो इसका आयोजन जो है नई नई दिल्ली में किया गया है। इसके बाद है केंद्रीय कैबिनेट ने जमरानी बांध परियोजना को मंजूरी दी है, यह किस राज्य से संबंधित हो गया? तो ये जमरानी बांध कहाँ हो जाएगा? उत्तराखंड में हो जाएगा।
इसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए, केंद्रीय शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने किस राज्य में 124 पीएम श्री स्कूलों का शुभारंभ किया है? तो यह जो है हरियाणा में। इसके बाद है प्रतिवर्ष राष्ट्रीय एकता दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है इकतीस अक्टूबर को। इसके बाद हाल ही में आयोजित एंथुरियम उत्सव किस राज्य का उत्सव हो गया है? तो एंथुरियम उत्सव जो है मिजोरम का प्रमुख उत्सव है। इसके बाद संयुक्त सैन्य अभ्यास हरिमो शक्ति 2023 भारत और किस देश के बीच मेघालय स्थित उमरई छावनी में किया गया है? तो ये किस किस देश के बीच होता है? तो मलेशिया के साथ होता है। इसके बाद हाल ही में चुनाव आयोग ने किसे अपना राष्ट्रीय आइकॉन नियुक्त किया है? तो ये किसे चुना है? राजकुमार राव को चुना है। इसके बाद है देखिए, जम्मू कश्मीर में रह रहे अवैध विदेशियों की जानकारी के लिए किसका अध्यक्ष किसके किसकी अध्यक्षता में एक समिति का गठन किया गया है? तो यह है आर के गोयल के अध्यक्षता में। इसके बाद है देश का पहला नौसेना सैर नौसेना शौर्य संग्रहालय किस राज्य में बनाया जाएगा? तो ये कहाँ बनाया जाएगा? उत्तर प्रदेश में। इसके बाद है विद्या समीक्षा सॉफ्टवेयर सागर से सारांश किसने विकसित किया है? तो इसका विकसित है सीबीएसई ने किया है। और हाल ही में किस देश ने भारत को मुफ्त पर्यटक वीजा प्रदान किया है? तो ये हो जाएगा श्रीलंका। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए, I Q air के अनुसार दुनिया का सबसे प्रदूषित शहर कौन सा हो जाएगा? तो ये हो जाएगा दिल्ली। इसके बाद है जूनिपर वृक्ष को किस केंद्रशासित प्रदेश का राज्य वृक्ष घोषित किया गया है? तो ये किया गया है लद्दाख का। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए, हाल ही में यूनाइटेड स्टेट ग्रैंड प्रिक्स 2023 किसने जीता है? तो ये जीते हैं मैक्स वर्स्टप्पन ने जीता है। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए, हाल ही में किस शहर में हाल ही में किस शहर में भारत का पहला नैनो लिक्विड यानी डीएपी जो है फर्टिलाइजर प्लांट शुरू किया गया है? तो ये कहाँ शुरू किया गया है? ये है गांधीनगर गुजरात में। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए, किस कंपनी द्वारा ऑनलाइन स्कैम से बचने के लिए हाल ही में डीजी कवच लॉन्च किया गया है? तो ये जो है गूगल ने। इसके बाद है सैंतीसवें राष्ट्रीय खेल का उद्घाटन किस राज्य में किया गया है? तो ये किया गया है गोवा में। इसके बाद हाल ही में मिलिट्री हॉस्पिटल सर्विस यानी सशस्त्र बल की पहली महिला महानिदेशक डीजी कौन बन गई है? तो ये बन गई है साधना सक्सेना नायर। इसके बाद अगला क्वेश्चन, यूएनएम में भारत के नए राजदूत कौन नियुक्त हुए हैं? तो यूएन में जो है भारत के नए राजदूत जो है आदि अरिंदम बागची नियुक्त हुए हैं। इसके बाद है ग्लोबल रिमोट वर्क इंडेक्स 2023 में भारत कौन से स्थान पे है? तो ये देखिए कौन सा स्थान पर हो गया, सिक्सटी फोरवां स्थान पर। इसके बाद किस पुरुष क्रिकेटर को सितंबर 2023 के लिए ICC player of the month से सम्मानित किया गया है? तो यह है शुभम गिल को भारत को। इसके बाद है प्रतिवर्ष पंद्रह अक्टूबर को दुनिया भर में किस महापुरुष के जन्मदिन पर विश्व छात्र दिवस को मनाया जाता है? तो यह है डॉक्टर A P J Abdul Kalam के जन्मदिन पर जो है विश्व छात्र दिवस मनाया जाता है। इसके बाद है यूरोपीय संसद ने किसे सखारोव पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? ये किसे किया गया है? तो जीना महसा अमीनी को सम्मानित किया है। इसके बाद देखिए ग्लोबल हंगर इंडेक्स 2023 में भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? तो 111 स्थान प्राप्त हुआ है। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए, चर्चित उत्सव नाहा दब्बा हाल ही में किस राज्य में मनाया गया है? तो नाहा दब्बा कहाँ का हो गया? कर्नाटक का हो जाएगा। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए, क्लॉडिया गोल्डिन को किस क्षेत्र में 2023 का नोबेल पुरस्कार दिया गया है? तो ये कि दिया गया है अर्थशास्त्र का। इसके बाद है राजस्थान में तीन नए जिले यानी मालपुरा, सुजानगढ़, कुचामन बनाने की घोषणा के साथ राज्य में जिलों की संख्या कुल कितनी हो गई है?
ये हो गई है तिरपन। इसके बाद है Mazagon Dock Ship Builders Limited Mumbai द्वारा विकसित विध्वंसक जहाज इम्फाल को किस प्रोजेक्ट के तहत बनाया गया है? तो देखिए ये जो है प्रोजेक्ट पंद्रह बी के तहत बनाया गया है। और एशियन गेम्स 2023 में भारत ने कुल कितने पदक जीते हैं? तो ये जीते हैं कितने? 107 पदक जीते हैं। इसके बाद आठ अक्टूबर को भारतीय वायुसेना ने अपना कौन सा स्थापना दिवस मनाया है? तो ये मनाया है इक्यानवे में स्थापना दिवस। इसके बाद है किस देश के लेखक जॉन ओलाव फॉस को साहित्य के क्षेत्र में वर्ष 2023 का नोबेल पुरस्कार दिया गया है? तो ये है नॉर्वे के। इसके बाद हाल ही में मैंगी जी बावेरी, लुइस इब्रस और एलेक्सी आई एकिमोव को किस क्षेत्र में 2023 का नोबेल पुरस्कार मिला है? तो ये हो जाएगा रसायन शास्त्र में। इसके बाद है कनाडा इंडिया फाउंडेशन द्वारा ग्लोबल इंडियन अवार्ड से सम्मानित होने वाले प्रथम महिला कौन बन गई है? तो ये बन गए है सुधा मूर्ति। इसके बाद है किस पुरुष फुटबॉल टीम ने सेफ अंडर 19 चैंपियनशिप 2023 का खिताब जीता है? तो ये हो जाएगा भारत। और इसके बाद देखिए कैटालिक कारिको और डू विस्मैन को किस क्षेत्र में 2023 का नोबेल पुरस्कार दिया गया है? तो चिकित्सा के क्षेत्र में। इसके बाद हाल ही में वैज्ञानिकों ने दुनिया के आठवें महाद्वीप का नक्शा जारी किया है, जिसका नाम क्या हो जाएगा? जिसका नाम हो जाएगा जीलैंडिया। इसके बाद हाल ही में किस देश की क्रिकेट टीम की ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय में 300 प्लस स्कोर करने वाले पहली टीम बन गई है? ये कौन सा हो जाएगा? नेपाल हो जाएगा। और उड़ीसा विधानसभा की पहली महिला स्पीकर कौन बन गई है? तो ये बन गई है प्रमीला मलिक बन गई है। इसके बाद है वीरांगना दुर्गावती भारत का कौन सा टाइगर रिजर्व बन गया है? तो वीरांगना दुर्गावती जो है चौवनवा टाइगर रिजर्व बन गया है। इसके बाद देखिए इंडियन मोटरसाइकिल ग्रांड प्रिक्स जीतने वाले प्रथम रेसर कौन बन गए हैं? तो ये बन गए हैं मार्को बेगेची बन गया है। इसके बाद है केंद्रीय कैबिनेट ने किस देश के साथ सेमीकंडक्टर सप्लाई चेन पार्टनरशिप के लिए सहयोग ज्ञापन को मंजूरी दी है? तो ये हो जाएगा जापान। और अगला क्वेश्चन देखिए, एशिया पैरा खेलों के पुरुष डिस्को थ्रो में किस भारतीय ने स्वर्ण पदक जीता है? तो ये हो जाएगा नीरज यादव ने। अगला क्वेश्चन, बंगाल की खाड़ी में उठे चक्रवाती तूफान हामून को किस देश के द्वारा नाम दिया गया है? तो ये नाम दिया गया है ईरान के द्वारा नाम दिया गया है। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए, किस भारतीय अमेरिकी अमेरिकी को अमेरिकी राष्ट्रपति द्वारा पर, राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी और नवाचार पदक से सम्मानित किया गया है? तो ये हो जाएगा अशोक गाडगिल को। इसके बाद है अबू धाबी मास्टर्स बैडमिंटन 2023 महिला एकल खिताब किस भारतीय खिलाड़ी ने जीता है? तो इसका ध्यान रखना है उन्नति हुड्डा। इसके बाद है सैंतीसवें राष्ट्रीय खेलों का पहला स्वर्ण पदक किस राज्य की महिला बैडमिंटन टीम ने जीती है? तो ये जीते हैं असम ने। इसके बाद है एशिया पैरा गेम्स 2022 में पुरुषों के high jump T sixty three event में स्वर्ण पदक किसने जीता है? तो ये जीता है शैलेश कुमार ने। इसके बाद है ऑपरेशन चक्र द्वितीय किस केंद्रीय एजेंसी द्वारा चलाया गया है? तो ये जो सीबीआई द्वारा सीबीआई द्वारा चलाया गया है। इसके बाद देखिए हाल ही में गोल्डन पीकॉक पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? तो आर ई सी लिमिटेड को सम्मानित किया गया है। इसके बाद देखिए भारत की पहली रीजनल रैपिड को क्या नाम दिया गया है? तो नमो भारत नाम दिया गया है। इसके बाद इंटरनेशनल क्रिकेट में सबसे तेज यानी छब्बीस हज़ार रन, रन बनाने वाले बल्लेबाज कौन बन गए हैं? तो ये बन गया है विराट कोहली बन गए हैं।
इसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए, पंजाब सरकार ने राज्य को पूरी तरह से नशा मुक्त बनाने के लिए कौन सी पहल शुरू की है? तो ये किया है होप इनिशिएटिव। होप इनिशिएटिव किस राज्य द्वारा? पंजाब द्वारा। किस राज्य ने बाघ अभ्यारण्यों के लिए विशेष बाघ सुरक्षा बल के गठन को मंजूरी दी है? तो ये हो जाएगा अरुणाचल प्रदेश। इसके बाद है पीएम नरेंद्र मोदी ने किस राज्य में 511 प्रमोद महाजन ग्रामीण कौशल्य विकास केंद्र का शुभारंभ किया है? तो ये हो जाएगा महाराष्ट्र में। और मिशन चंद्रयान थ्री पर गतिविधि आधारित वेब पोर्टल अपना चंद्रयान किसने लॉन्च किया है? तो ये लॉन्च किया है धर्मेंद्र प्रधान ने। इसके बाद है राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार 2023 में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का अवार्ड जीतने वाले पहले तेलुगु एक्टर कौन बन गए हैं? तो ये हो जाएगा अल्लू अर्जुन। इसके बाद है केंद्र सरकार ने दो हज़ार चौबीस पच्चीस सत्र के लिए गेहूँ के न्यूनतम समर्थन मूल्य को कितने रुपये बढ़ाया है? तो ये देखिए कितने रुपया बढ़ाया है, डेढ़ सौ रुपया बढ़ा दिए हैं। इसके बाद है बिहार में चौथे कृषि रोड मैप दो हज़ार तेईस से अट्ठाईस को किसने लॉन्च किया है? तो ये किया है द्रौपदी मुर्मू ने। इसके बाद है किस फिल्म ने सर्वश्रेष्ठ फिल्म का राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार जीता है? ये हो जाएगा रॉकेटरी the Nambi effect हो जाएगा। इसके बाद है विदेश मंत्री डॉक्टर एस जयशंकर ने किस देश में महात्मा गांधी की प्रतिमा का अनावरण किया है? तो ये हो जाएगा वियतनाम में। इसके बाद है ग्लोबल मैरीटाइम इंडिया समिट 2023 का आयोजन कहाँ किया गया है? तो ये किया गया है मुंबई में। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए, रक्षा मंत्रालय ने I N S व्यास के मिड लाइफ अपग्रेड के लिए किसके साथ समझौता किया है? तो ये किया है कोचिंग शिपयार्ड लिमिटेड के साथ। इसके बाद है चौथे एशियाई पैरा खेलों का आयोजन किस देश में किया जाएगा? तो ये किया गया कहाँ पे कहाँ किया गया है? तो ये चीन में किया गया है। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए, अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति ने किस खेल को 2028 के लॉस एंजलिस ओलंपिक में शामिल किया है? तो ये कौन सा खेल हो जाएगा? तो देखिए स्क्वैश हो जाएगा, क्रिकेट हो जाएगा और बेसबॉल, यानी इसका आंसर डी हो जाएगा। इसके बाद अगला क्वेश्चन, वनडे क्रिकेट इतिहास में 300 छक्के लगाने वाले पहले भारतीय बल्लेबाज कौन बन गए हैं? तो ये बन गया है रोहित शर्मा। कौन बन गए हैं? रोहित शर्मा बन गए हैं। इसके बाद हाल ही में विदेश मंत्री एस जयशंकर ने किस देश में रविंद्रनाथ टैगोर की प्रतिमा का अनावरण किया है? तो ये हो जाएगा वियतनाम में। और इसराइल में फंसे भारतीयों को वापस लाने के लिए चलाए गए अभियान का अभियान को क्या नाम दिया गया है? तो ये दिया गया है क्या ऑपरेशन अजय दिया गया है, यानी एक सौ चौंसठ पाँच सौ चौंसठ का डी हो जाएगा। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए, विश्व एथलेटिक्स ने इस वर्ष के एथलेटिक्स ऑफ द ईयर से किसे सम्मानित किया गया है? तो ये हो जाएगा किसे सम्मानित किया गया है? नीरज चोपड़ा को सम्मानित किया गया है। इसके बाद है नेशनल ओलंपिक चैंपियन में 100 मीटर का नया नेशनल रिकॉर्ड किसने बनाया है? तो मणिकांत एच होबलीधर ने बनाया है। इसके बाद है फोर्ब्स फोर्ब्स की वर्ल्ड बेस्ट एम्प्लॉयज 2023 के लिस्ट में शामिल एकमात्र भारतीय पीएसयू कंपनी कौन है? तो ये कौन सा कंपनी हो गया? एनटीपीसी हो जाएगा। इसके बाद है G twenty parliament speaker summit P twenty का आयोजन कहाँ किया गया है? तो ये किया गया है नई दिल्ली में। इसके बाद है सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय द्वारा सेतु बंधन योजना के तहत किस राज्य में सात पुलों परियोजनाओं को मंजूरी दी है? तो ये हो जाएगा अरुणाचल प्रदेश में। इसके बाद है किस राज्य ने गंगेटिक डॉल्फिन को राज्य जलीय जीव घोषित किया है? तो ये हो जाएगा उत्तर प्रदेश। इसके बाद है कैबिनेट मंत्री ने किस नए स्वायत्त निकाय के निर्माण को मंजूरी दी है? तो ये हो जाएगा मेरा युवा भारत। इसके बाद है देखिए भारत और तंजानिया ने रक्षा सहयोग के लिए कितने वर्षों का रोड मैप तैयार किया है? तो तंजानिया के साथ जो है पाँच साल का रोड मैप तैयार हुआ है। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए, भारत की किस पुरुष युगल जोड़ी ने बी डब्ल्यू एफ रैंकिंग में पहला स्थान हासिल किया गया है? तो ये किया है सात्विक साईराज और चिराग शेट्टी ने।
इसके बाद भारत सरकार ने किस वर्ग के छात्रों के लिए आवासीय शिक्षा परियोजना यानी सेस्ट की शुरुआत की है? तो ये हो जाएगा अनुसूचित जाति के बच्चों के लिए। इसके बाद है सांस्कृतिक मंत्रालय ने विशेष स्वच्छता अभियान 3.0 के स्वच्छता अंतर्गत के लिए देश भर में कितने स्थानों को चिन्हित किया गया है? तो ये किया है चार सौ उनचास स्थानों को। इसके बाद है देखिए इजरायल ने हमास के खिलाफ जारी लड़ाई को क्या कोड नाम दिया गया है? Operation iron square. इसके बाद हुरुन इंडिया रिच लिस्ट 2023 के अनुसार सबसे अमीर भारतीय कौन बन गए हैं? तो ये बन गए हैं मुकेश अंबानी। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए, एशियन गेम्स 2023 में भारत ने कुल कितने गोल्ड मेडल जीते हैं? तो ये जीते हैं अट्ठाईस गोल्ड मेडल जीते हैं। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए, सोलहवें कृषि विज्ञान कांग्रेस का आयोजन किस शहर में किया जाएगा? किया गया तो कोचिंग में किया गया। इसके बाद देखिए, वर्ष 2023 के शांति नोबेल पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया? तो नरगिस मोहम्मदी को। और हाल ही में जलवायु परिवर्तन से जुड़ो एस्पोनोज पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया? तो यह है डॉक्टर जोयता गुप्ता। इसके बाद है दीपिका पल्लीकर और हरि हरिंदर पाल संधू की जोड़ी ने एशियाई खेलों के किस गेम्स में स्वर्ण पदक जीता है? तो ये हो जाएगा स्क्वैश हो जाएगा। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है आईसीसी ने किस क्रिकेट लीजेंड को one day cricket one day विश्व कप 2023 का ग्लोबल एम्बेसडर बनाया है? तो ये हो जाएगा सचिन तेंदुलकर। इसके बाद है एशियन गेम्स ने इतिहास में जैवलिन थ्रो में स्वर्ण पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला एथलेटिक्स कौन बन गई है? तो ये बन गई है अन्नू रानी। इसके बाद है फिनटेक स्टार्टअप स्लाइस को किस बैंक में विलय के लिए आरबीआई ने मंजूरी दी है? तो ये दी है किसके साथ? North East Small Finance Bank, North East Small Finance Bank के साथ, ठीक है। इसके बाद है आईसीसी पुरुष क्रिकेट विश्व कप 2023 के लिए अफगानिस्तान क्रिकेट टीम ने किसे मेंटर नियुक्त किया है? तो ये देखिए अजय जडेजा को जो है मेंटर नियुक्त किया है। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए, भारत के बाहर डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की सबसे बड़ी प्रतिमा का अनावरण किस देश में किया गया है? तो ये देखिए यूएसए में किया गया है। इसके बाद भारत के पहले सोलर रूफ साइकिलिंग ट्रैक का उद्घाटन किया गया है, कहाँ पे किया गया है? तो हैदराबाद में किया गया है। इसके बाद विश्व बैंक ने विश्व वर्ष 2023-24 के लिए भारत की जीडीपी ग्रोथ का क्या पूर्वानुमान लगाया है? तो ये लगाया है छः दशमलव तीन जीरो प्रतिशत। इसके बाद है बिहार राज्य का दूसरा टाइगर रिजर्व किस जिले में स्थापित किया जाएगा? तो ये हो जाएगा कहाँ पे? कैमूर में हो जाएगा। इसके बाद एशियाई खेलों में महिला एकल टेबल टेनिस प्रतियोगिता के क्वार्टर फाइनल में पहुंचने वाले पहली भारतीय पहली भारतीय बन गई है कौन सी? तो कौन बन गई है? मनिका बत्रा बन गई है। इसके बाद है भारतीय रिजर्व बैंक ने इंटरनेशनल फाइनेंस फाइनेंस कॉरपोरेशन को किस बैंक में हिस्सेदारी हासिल करने की मंजूरी दी है? तो ये हो जाएगा फेडरल बैंक में। इसके बाद है जीएसटी सहाय इनवॉइस फाइनेंस लोन्स प्लेटफॉर्म किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? तो ये लॉन्च किया गया है किसके द्वारा? सिडबी के द्वारा लॉन्च किया गया है। और इसके बाद है देखिए ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स 2023 में भारत को रैंक कितना मिला है? तो ये 40 मिला है। इसके बाद देखिए कौन सी कंपनी भारत में भूकंप चेतावनी सेवा शुरू करने जा रही है? तो ये हो जाएगा गूगल हो जाएगा। इसके बाद है ऑस्कर 2024 के लिए किस भारतीय भारत की ऑफिशियल एंट्री के रूप में फिल्म को नामित किया गया है? तो ये किया गया है 2018 एवरीवन एज ए हीरो। इसके बाद अगला question T twenty I cricket में सबसे तेज अर्धशतक का रिकॉर्ड किस खिलाड़ी ने बनाया है? तो ये बनाया है दीपेंद्र कुमार एरी ने। इसके बाद है Dada Saheb Phalke life time achievement पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? तो ये किया गया है वहीदा रहमान को। <clears throat> इसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन, हाल ही में खबरों में रहा झूला घाट सस्पेंशन ब्रिज का संबंध किन दो देशों से हो गया? तो ये हो जाएगा भारत और नेपाल के साथ। कौन सा हो जाएगा? झूला घाट सस्पेंशन ब्रिज। इसके बाद हो गया किस शिक्षक को बिहार केसरी पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो ये हो जाएगा किसके साथ? खान सर के साथ को सम्मानित किया गया है। इसके बाद हाल ही में इंडियन ग्रैंड प्रिक्स 2023 किसने जीता है? तो ये जीता है मार्को बेगोची ने। और एशियाई गेम्स में अर्धशतक लगाने वाले पहले, पहली महिला खिलाड़ी कौन बन गई है? ये बन गई है शेफाली वर्मा। इसके बाद भारत की पहली green hydrogen fuel cell bus को किस राज्य या यूटी में लॉन्च किया गया है? तो ये कहाँ किया गया है? ये है दिल्ली में किया गया है। और एशियाई गेम्स 2023 में भारत ने पहला स्वर्ण पदक किस खेल में जीता है? तो ये जीता है निशानेबाजी में। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए, बोरलॉग फील्ड अवार्ड 2023 के लिए किसे चुना गया है? ये चुना गया है स्वाति नायक को। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए, 18 सितंबर 2023 को संचालित ऑपरेशन सजग का संबंध किससे हो जाएगा? तो ये हो जाएगा भारतीय तटरक्षक बल से। इसके बाद किस राज्य में स्थित वीरांगना दुर्गावती टाइगर रिजर्व भारत का चौवनवां टाइगर रिजर्व बन गया है? तो ये हो जाएगा मध्य प्रदेश में। इसके बाद है क्रिकेट के तीनों फॉर्मेट यानी टी ट्वेंटी, वनडे और टेस्ट में नंबर वन टीम कौन बन गया है? ये बन गया है भारत। इसके बाद है आदि गुरुचार आदि गुरु शंकराचार्य की 108 फीट की स्टैच्यू ऑफ वननेस का अनावरण किस राज्य में किया गया है? तो ये किया गया है मध्य प्रदेश में। और अगला क्वेश्चन देखिए, नारी शक्ति वंदना अधिनियम के तहत लोकसभा और राज्य विधानसभाओं में महिलाओं के लिए कितने सीट आरक्षित किया गया है? तो ये किया गया है तैंतीस प्रतिशत सीट जो है आरक्षित किया गया है।
एरिका रॉबिन्स किस देश के लिए पहली मिस यूनिवर्सिटी यूनिवर्स की कंटेस्टेंट चुनी गई है? तो ये किस ये किस देश की हो जाएगी? देखिए ये हो जाएगा पाकिस्तान का, ठीक है। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए, किस राज्य की पायल छाबड़ा देश की पहली महिला पैरा कमांडो बन गई है? तो ये किस देश की हो जाएगा, ये कहाँ की है? तो ये हरियाणा का हो जाएगा। इसके बाद है हाल ही में किस राज्य में स्कूल ऑफ एनिमेशन की शुरुआत की गई है? तो ये हो जाएगा पंजाब। और अगला क्वेश्चन, भारत का पहला लाइट हाउस उत्सव कहाँ आयोजित हुआ है? तो ये हुआ है गोवा में। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए, भारत की पहली सोलर सिटी कौन बन गई है? ये बन गई है सांची। इसके बाद इंटरनेशनल एमी अवार्ड पाने वाली पहली भारतीय महिला कौन बन गई है? तो एमी अवार्ड पाने वाली एकता कपूर बन गई है। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए, काजी काजी फायज ईसा किस देश की, किस देश के उनतीसवें मुख्य न्यायाधीश बन गई है? ये देखिए जो है पाकिस्तान की बन गई है। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए, किस भारतीय एयरलाइंस ने प्रोजेक्ट अभिनंदन की शुरुआत की है? तो ये हुआ है कहाँ पे? तो एयर इंडिया ने शुरू किया है, ठीक है। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए, किस देश ने आधिकारिक तौर पर रूस के वैगनर ग्रुप को आतंकवादी संगठित घोषित किया है? तो ये ब्रिटेन हो जाएगा। और किस रोग से पीड़ित मरीजों के लिए प्रतिवर्ष 22 सितंबर को दुनिया भर में विश्व गुलाब दिवस मनाया जाता है? तो विश्व गुलाब दिवस जो है कैंसर पीड़ित लोगों के लिए मनाया जाता है। इसके बाद है इक्कीस सितंबर 2023 को दुनिया भर में मनाए गए विश्व अल्जाइमर दिवस की थीम क्या रखी गई है? तो इसका जो थीम है देखिए, never tools never too early never too late, यानी never too early never too late. इसके बाद है अगला क्वेश्चन, किस महिला क्रिकेटर को अगस्त 2023 के लिए ICC player of the month से सम्मानित किया गया है? तो ये हो जाएगा, कौन हो जाएगा? अर्लिन केली आयरलैंड की। इसके बाद है किस राज्य या केंद्रशासित प्रदेश में स्थित उधमपुर रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर शहीद कैप्टन तुषार महाजन रेलवे स्टेशन रखा गया है? तो ये हो जाएगा जम्मू एंड कश्मीर में। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए,
किस राज्य में स्थित होयसला मंदिर यानी यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट में भारत का बयालीसवां स्थान बना लिया है? तो ये देखिए कौन सा हो जाएगा, कर्नाटक में स्थित है। इसके बाद भारत के पुराने संसद भवन का नाम बदलकर क्या रखा गया है? तो ये रखा गया है संविधान सदन। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए, किस भारतीय स्थल को हाल ही में यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट की सूची में शामिल किया गया है? तो ये किया गया है किसको? शांति निकेतन को। शांति निकेतन कहाँ हो गया? तो पश्चिम बंगाल से संबंधित हो जाएगा। इसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन देखिए, सत्रह सितंबर दो हज़ार तेईस से केंद्र सरकार ने कारीगरों, शिल्पकारों और मजदूरों को ऋण देने के लिए किस योजना की शुरुआत की है? तो ये देखिए पीएम विश्वकर्मा योजना की शुरुआत की है। ठीक है, कौन सा हो जाएगा? पीएम विश्वकर्मा योजना हो जाएगा। इसके बाद देखिए पुरुष एशिया कप 2023 का खिताब किसने जीता है? तो ये जीता है भारत ने। और 15 सितंबर 2023 को दुनिया भर में मनाया गया अंतर्राष्ट्रीय लोकतंत्र दिवस की थीम क्या है? तो देखिए लोकतंत्र दिवस कब मनाया जाता है? तो पंद्रह सितंबर को मनाया गया है। इसका थीम क्या रखा गया है? तो ये है इंपावरिंग द नेक्स्ट जनरेशन, यानी इसका आंसर बी हो जाएगा। इसके बाद है वनडे एशिया कप में सर्वाधिक विकेट लेने वाले भारतीय गेंदबाज कौन बन गए हैं? तो ये बन गए हैं रविंदर जडेजा बन गए हैं। ठीक है, इसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए, यूएस ओपन 2023 में महिला एकल का खिताब किसने जीता है? तो यह है कोको ग्राफ ने जीता है। इसके बाद कितने वैज्ञानिकों को 2022 का शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा? तो ये किया जाएगा 12 वैज्ञानिकों को। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए, यूएस ओपन 2023 में पुरुष एकल का खिताब किसने जीता है? तो पुरुष एकल में है जो नोवाक जोकोविच ने जीता है। इसके बाद है किस शहर में भारत का पहला भूमिगत बिजली ट्रांसफार्मर स्टेशन स्थापित किया जाएगा? तो ये कहाँ किया जाएगा? बंगलोर में किया जाएगा। इसके बाद अगला क्वेश्चन, वर्ष दो हज़ार वर्ष किसे वर्ष 2023 के doctor VG Patel memorial award से सम्मानित किया गया है? तो यह है सत्यजीत मजुमदार को। किसको? सत्यजीत मजुमदार को। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए, किस सुंदरी ने मिस इंटरनेशनल इंडिया 2023 का खिताब जीती है? तो यह है प्रवीणा अंजना। इसके बाद किस फुटबॉल टीम ने डूरंड कप 2023 का खिताब जीता है? तो ये हो जाएगा मोहन बगान एस जी। इसके बाद है देखिए 2 सितंबर 2023 को भारत का पहला अब तक का तेईसवां सौर मिशन सफलतापूर्वक लॉन्च किया है, जिसका नाम क्या रखा गया है? तो यह है आदित्य एल वन नाम रखा है। ठीक है, इसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए, वर्ष 2023 के रमन मैग्सेसे अवार्ड से सम्मानित चार संयुक्त विजेताओं में कौन भारतीय व्यक्ति शामिल है? तो ये कौन सा हो जाएगा? डॉक्टर रवि कन्नन आर हो जाएगा शामिल। इसके बाद है रेलवे बोर्ड की प्रथम महिला चेयरपर्सन कौन बनी है? तो ये बनी है जया वर्मा सिन्हा। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए, पाकिस्तान में भारत की पहली महिला आईएफएस अधिकारी कौन बन गई है? तो ये बन गया है गीतिका श्रीवास्तव। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए, मिस अर्थ इंडिया दो हज़ार तेईस का खिताब किस सुंदरी ने जीती है? तो ये जीता है प्रियन सेन ने, प्रियन सेन ने, प्रियन सेन ने, याद रखना है। इसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन देखिए, किस देश के किस देश ने दुनिया की पहली एथेनॉल से चलने वाली कार लॉन्च की है? तो ये कौन सा हो जाएगा? भारत हो जाएगा। इसके बाद है वर्ल्ड एथलेटिक्स चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीतने वाले पहले भारतीय खिलाड़ी कौन बन गए हैं, कौन बने हैं? तो ये हो जाएगा नीरज चोपड़ा बन गए हैं। इसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन देखिए, कह रहा है जिस स्थान पर चंद्रयान थ्री का मून लैंडर उतरा है वह स्थान अब क्या कहलाएगा? तो उस स्थान का नाम दिया गया है शिव शक्ति। इसके बाद है चंद्रमा के जिस स्थान पर चंद्रयान टू अपने पद चिन्ह छोड़े हैं वह पॉइंट अब क्या कहलाएंगे? तो वो कहलाएंगे तिरंगा पॉइंट। ठीक है, थ्री हो जाएगा तो शिव शक्ति पॉइंट और दूसरा जो चंद्रयान टू हो जाएगा वो हो जाएगा तिरंगा पॉइंट। इसके बाद है पीएम मोदी ने किस तारीख को प्रतिवर्ष देश भर में राष्ट्रीय अंतरिक्ष दिवस मनाने की घोषणा की है? तो ये हो जाएगा तेईस अगस्त को मनाने की घोषणा की है। इसके बाद उनहत्तरवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कारों में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार किसे मिला है? तो ये मिला है अल्लू अर्जुन को मिला है। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए, राष्ट्रीय स्वच्छता यानी राष्ट्रीय स्वच्छता वायु सर्वेक्षण 2023 में 10 लाख से अधिक आबादी वाले शहरों में पहला स्थान किसे मिला है? तो ये मिला है किसे? इंदौर को मिला है। इसके बाद अगला क्वेश्चन, ब्रिक्स समूह के नए सदस्य देशों के रूप में कितने देशों को चुना गया है? तो ये हो जाएगा कितने देशों को? छह देशों को चुना गया है। इसके बाद है किस राज्य में भारत का पहला एआई आधारित स्कूल खोला जाएगा? तो ये कहाँ हो जाएगा? केरल में खोला जाएगा। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए, विश्व रेसलिंग विश्व रेसलिंग चैंपियनशिप 2023 में भारत की किस रेसलर ने कांस्य पदक जीता है? तो ये कांस्य पदक जीता है अमित अंतिम पंघाल ने। इसके बाद है पीएम किसान एआई चैट बॉट किसान ई मित्र को किसने लॉन्च किया है? तो ये किया है कैलाश चौधरी ने। इसके बाद है भारतीय मूल के किस लेखिका के उपन्यास वेस्टर्न लेन को बुकर पुरस्कार 2023 के लिए शॉर्टलिस्ट किया गया है? तो ये हो जाएगा चेतना मारू। ठीक है, कौन हो जाएगा? चेतना मारू। इसके बाद देखिए भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड ने किसे घरेलू और अंतर्राष्ट्रीय सीजन के लिए ऑफिशियल पार्टनरशिप चुना है? तो ये कौन सा हो जाएगा? एसबीआई लाइफ को चुना है। किसे चुना है? एसबीआई लाइफ को चुना है। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए, अंतर्राष्ट्रीय शांति दिवस प्रतिवर्ष कब मनाए जाते हैं? तो ये कब मनाए जाते हैं? इक्कीस सितंबर को जो है अंतर्राष्ट्रीय शांति दिवस मनाए जाते हैं। इसके बाद राष्ट्रीय विज्ञान पुरस्कार को कितने कैटेगरी में दिए जाने की घोषणा की है? तो ये कितने कैटेगरी हो जाएंगे? चार कैटेगरी हो जाएंगे। इसके बाद भारत सरकार हाल ही में किस देश के नागरिकों के लिए वीजा सर्विस को सस्पेंड कर दिया है? तो ये हो जाएगा कनाडा के साथ। इसके बाद देखिए आईएसएफ विश्व कप में महिलाओं की 10 मीटर एयर राइफल 10 मीटर एयर राइफल स्पर्धा में किस खिलाड़ी ने स्वर्ण पदक जीते हैं? तो ये जीते हैं क्वेश्चन एलावेनिल वलारिनवान वलारिवान। ठीक है, एलावेनिल वलारिवान। ठीक है, इसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन, स्किल्स ऑन व्हील्स पहल किस मंत्रालय द्वारा शुरू किया गया है? तो ये जो है कौशल विकास और उद्यमिता मंत्रालय द्वारा। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए, भारत की जी ट्वेंटी अध्यक्षता पर पीपुल्स जी ट्वेंटी नामक ई पुस्तक का अनावरण किसने किए हैं? तो ये किया है अपूर्व चंद्रा ने। इसके बाद है Yashobhoomi India International Convention and Expo Centre का उद्घाटन किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश में किया गया है? तो ये किया गया है दिल्ली में। इसके बाद है नमो ग्यारह सूत्री कार्यक्रम की शुरुआत किस राज्य में की गई है? तो ये देखिए कहाँ किया गया है, महाराष्ट्र में किए गए हैं। इसके बाद देखिए मुख्यमंत्री लाडली बहना आवास योजना की शुरुआत किस राज्य में किया गया है? तो लाडली बहना योजना जो है मध्य प्रदेश से संबंधित हो जाएगा। और एशिया कप में सर्वाधिक विकेट लेने वाले भारतीय गेंदबाज कौन बन गए हैं? तो ये बन गए हैं, कौन सा बन गए हैं? तो यह है रविंदर जडेजा बन गए हैं। इसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन, पांचवीं राष्ट्रीय व्हील चेयर रग्बी चैंपियनशिप 2023 का खिताब किसने जीते हैं? तो ये जीते हैं महाराष्ट्र सरकार ने जीते हैं। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए, इंडोनेशिया मास्टर्स दो में पुरुष एकल का खिताब किस खिलाड़ी ने जीता है? तो ये जीता है किरण जॉर्ज ने। इसके बाद वर्ष 2022 के शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार के लिए कितने वैज्ञानिकों को चुना गया है? तो ये कितने वैज्ञानिकों को चुना गया है? बारह वैज्ञानिकों को चुना गया है। और नई दिल्ली जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन के दौरान किस संघ को जी ट्वेंटी का अस्थायी सदस्य के रूप में शामिल किया गया है? तो ये किसे शामिल किया गया है? जी ट्वेंटी के अस्थायी सदस्य के रूप में जो है किसे शामिल किया गया है? तो ये जो है अफ्रीकन यूनियन को शामिल किया गया है। इसके बाद जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन के दौरान भारत ने वर्ष 2024 में होने वाले जी ट्वेंटी की अध्यक्षता किस देश को सौंपी है? तो ये हो जाएगा किसको सौंपी है? ब्राजील को सौंपे हैं। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए, किस राज्य में मोबाइल ऐप सरपंच संवाद का अनावरण किया है? तो संबद्ध सरपंच सरपंच संवाद जो है असम राज्य से संबंधित हो जाएगा। कौन सा राज्य हो जाएगा? तो असम हो जाएगा। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए, हाल ही में किस भारतीय राज्य ने सेवा क्षेत्र के लिए नई नीति को मंजूरी दी है? तो ये हो जाएगा कौन? उत्तराखंड हो जाएगा। इसके बाद है कौन सी विमान निर्माता कंपनी भारतीय वायुसेना को सी दो सौ पंचानवे परिवहन विमानों की डिलीवरी शुरू कर दी है? तो ये कौन सा हो जाएगा? एयरबस हो जाएगा। ठीक है, कौन हो गया? एयरबस हो जाएगा। इसके बाद G twenty sustainable finance working group की बैठक कहाँ आयोजित की गई है? तो ये कहाँ आयोजित किया गया है? बनारस में आयोजित किए गए हैं। इसके बाद है वनडे इंटरनेशनल क्रिकेट में सबसे तेज डेढ़ सौ विकेट लेने वाले भारतीय स्पिनर कौन बन गए? तो देखिए यहाँ स्पिनर की बात हो रहा है तो कुलदीप यादव हो जाएंगे। इसके बाद है वनडे इंटरनेशनल क्रिकेट में किस खिलाड़ी ने सबसे तेज तेरह हज़ार रन पूरे किए हैं? तो ये हो जाएगा विराट कोहली। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए, एनटीपीसी ग्रीन एनर्जी लिमिटेड ने ग्रीन हाइड्रोजन प्रोजेक्ट के लिए किसके साथ समझौता किए हैं? तो देखिए ये जो हो जाएगा नायरा एनर्जी के साथ समझौता किए हैं। और नई दिल्ली में one week one lab programme को किसने लॉन्च किया है? तो ये किया है डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने। इसके बाद है इंडोनेशिया मास्टर्स 2023 में पुरुष एकल का खिताब किस खिलाड़ी ने जीते हैं? तो देखिए ये जो हो जाएगा किरण जॉर्ज ने जीते हैं। कौन जीते हैं? किरण जॉर्ज ने जीते हैं। इसके बाद है सैफ अंडर सिक्सटीन चैंपियनशिप 2023 का खिताब किस टीम ने जीते हैं? तो ये हो जाएगा भारत ने। और वर्ल्ड बैडमिंटन चैंपियनशिप 2023 में किसने कांस्य पदक जीते हैं? तो ये हो जाएगा एच एस प्रणय ने। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए, एशियाई तटरक्षक एजेंसियों के प्रमुखों की बैठक कहाँ आयोजित किए गए हैं? तो ये जो है कहाँ पे हो जाएगा? इस्तांबुल में हो जाएगा। इसके बाद है स्ट्रीट चाइल्ड क्रिकेट विश्व कप का आयोजन कहाँ किया जाएंगे? तो ये जो है चेन्नई में किए जाएंगे। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं, एक्सरसाइज ब्राइट स्टार तेईस की मेजबानी कौन सा देश कर रहे हैं? तो ये हो जाएगा कौन? मिस्र कर रहे हैं। इसके बाद है जी ट्वेंटी में ट्वेंटी में एशियाई भारत शिखर सम्मेलन का आयोजन कहाँ किया गया है? तो देखिए टेन ट्वेंटी में जो हो जाएगा कहाँ हुआ है? जकार्ता में हुआ है। ठीक है, इसके बाद देखिए जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन 2023 का थीम क्या रखा गया है? तो ये इसका जो थीम है वन अर्थ वन फैमिली और वन फ्यूचर। इसके बाद भारत की पहली सोलर सिटी कौन सी बन गई है? तो ये हो जाएगा सांची बन गया। पहला सोलर सिटी कौन हो गया? सांची हो गया। इसके बाद है अगला क्वेश्चन देखिए, उन्नीसवें एशियाई खेलों के लिए किस के लिए भारतीय दल के ऑफिशियल स्पॉन्सर के रूप में किसे नामित किया गया है? तो ये हो जाएगा अमूल के। इसके बाद है अगला क्वेश्चन, भारत की अध्यक्षता में आयोजित जी ट्वेंटी समिट में कितने देशों को गेस्ट कंट्री के रूप में आमंत्रित किया है? ये हो जाएगा नौ। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए, भारत के पहले यूपीआई एटीएम।
को किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? तो ये हो जाएगा, कौन सा हो जाएगा? तो हिटाची पेमेंट सर्विसेज के द्वारा। इसके बाद अगला क्वेश्चन, शिक्षक दिवस के अवसर पर कितने शिक्षकों को राष्ट्रीय पुरस्कार से सम्मानित किए गए हैं? तो ये है पचहत्तर शिक्षकों को। इसके बाद भारत के पहले एआई संचालित एंटी ड्रोन सिस्टम का नाम क्या दिया गया है? तो यह है इंद्रजाल नाम दिया गया है। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए, चंद्रयान थ्री के काउंटडाउन को आवाज़ देने वाली साइंटिस्ट कौन थी जिसका हाल ही में निधन हो गया है? तो ये हो गया एन वालारथी। इसके बाद अगला क्वेश्चन एन वालमथी होगा। इसके बाद है पुरुष hockey five S Asia cup का खिताब किस टीम ने जीता है? ये हो जाएगा भारत। इसके बाद अगला question, Zurich diamond league championship 2023 में नीरज चोपड़ा ने कौन सा मेडल जीता है? तो ये हो जाएगा रजत पदक। और किस राज्य के महिलाओं के लिए पृथ्वी, किस राज्य के महिलाओं के लिए गृह लक्ष्मी योजना शुरू की है? तो गृह लक्ष्मी योजना का संबंध हो जाएगा कहाँ से? कर्नाटक से। इसके बाद युद्धपोत महेंद्रगिरी को किस शिपयार्ड शिप बिल्डर्स लिमिटेड ने तैयार किया है? तो महेंद्रगिरी को जो है किसने तैयार किया है? मझगांव डाक शिप बिल्डर्स ने। इसके बाद किस देश में joint military exercise bright star twenty का आयोजन किया गया है? तो ये किस किस देश में हो जाएगा? तो मिस्र में हो जाएगा। इसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन, वर्ल्ड एथलेटिक्स चैंपियनशिप में गोल्ड मेडल जीतने वाले पहले भारतीय कौन बन गए हैं? तो ये है नीरज चोपड़ा बन गए हैं। इसके बाद है काजीरंगा नेशनल पार्क की पहली महिला फील्ड डायरेक्टर के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो यह है डॉक्टर सोनाली घोष को नियुक्त किया गया है। ठीक है, हाल ही में खबरों में रहा पीएम उषा। पीएम उषा अभियान का संबंध किससे हो जाएगा? तो पीएम उषा का संबंध हो जाएगा शिक्षा मंत्रालय से हो जाएगा। याद रखना है पीएम उषा का संबंध शिक्षा मंत्रालय से। हाल ही में किस राज्य सरकार ने सफाई कर्मचारियों को आयुष्मान भारत योजना में शामिल किया है? तो ये हो जाएगा कौन सा हो जाएगा? हिमाचल प्रदेश ने। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए, हाल ही में कहाँ अवस्थित Indira Gandhi memorial tulip garden को world book of the heritage world book of record में शामिल किया गया है? तो ये हो जाएगा श्रीनगर में। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए, हाल ही में चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर सफलतापूर्वक उतरने वाला पहला देश कौन बन गया है? तो ये बन गया है भारत। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए, भारत निर्वाचन आयोग ने किसे नेशनल आइकॉन के रूप में चुना गया है? तो ये चुना गया है राजकुमार राव को। इसके बाद अगला क्वेश्चन, नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल के नए अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया है? तो ये चुना गया है जस्टिस प्रकाश श्रीवास्तव को। इसके बाद इसरो ने चंद्रयान थ्री मिशन के साथ भेजे गए रोवर को क्या नाम दिया गया है? तो इसे नाम दिया गया है प्रज्ञान। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए, Indian coast guard, Indian coast guard ने समुद्री सहयोग बढ़ाने के लिए किस देश के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? तो ये हो जाएगा फिलीपींस के साथ। इसके बाद है थाईलैंड के नए प्रधानमंत्री के रूप में किसे चुना गया है? तो ये जो है रेथा थाविसिन। इसके बाद अगला क्वेश्चन, खेलो इंडिया महिला लीग का नाम बदलकर क्या रखा गया है? तो इसे नाम रखा गया है अस्मिता महिला लीग। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए, ब्रिक्स समूह का पंद्रहवां शिखर सम्मेलन किस देश की अध्यक्षता में आयोजित किया जा रहा है? तो ये देखिए कहाँ हो जाएगा? दक्षिण अफ्रीका के हो जाएगा। कहाँ हो जाएगा? दक्षिण अफ्रीका में। इसके बाद मुख्यमंत्री सीखो कमाओ योजना का शुभारंभ किस राज्य ने किया है? तो ये किया है मध्य प्रदेश ने किया है। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए, शतरंज विश्व कप के फाइनल में पहुंचने वाले दूसरे भारतीय कौन बन गए हैं? तो ये दूसरे भारतीय जो बन गए हैं आर प्रज्ञानंद बन गए हैं। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए, बीस बीसवीं एशियाई भारत आर्थिक मंत्रियों की बैठक का आयोजन कहाँ किया गया है? तो ये किया गया है कहाँ पे? इंडोनेशिया में किया गया है। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए, एशियाई जूनियर स्क्वैश चैंपियनशिप के अंडर सत्रह कैटेगरी में किस भारतीय ने गोल्ड मेडल जीते हैं? तो ये जीते हैं अनाहत सिंह ने। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए, हाल ही में किसे महाराष्ट्र सरकार द्वारा स्थापित पहला उद्योग रत्न पुरस्कार दिया गया है? तो ये किसे दिया गया है? रतन टाटा को। इसके बाद है मुफ्त आईवीएफ ट्रीटमेंट देने वाला भारत का पहला राज्य कौन बन गया है? तो ये बन गया है गोवा। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए, शत्रुजीत सिंह कपूर किस राज्य के नए पुलिस महानिदेशक बने हैं? तो ये किस राज्य के बने हैं? हरियाणा का। और किस देश ने फीफा महिला विश्व कप 2023 का खिताब जीता है? तो ये कौन सा हो जाएगा? स्पेन हो जाएगा। इसके बाद अगला क्वेश्चन, कमल के फूल के नए किस्म यानी नमो 108 को किस रिसर्च इंस्टीट्यूट में विकसित किया गया है? तो ये किया है national botanical research institute Lucknow के द्वारा विकसित किया गया है। ठीक है, इसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए, किस भारतीय मूल के नेता ने सिंगापुर के राष्ट्रपति चुनाव के लिए क्वालिफाई किए हैं? तो ये कौन सा हो जाएगा? ये हो जाएगा थर्मन शनमुगरत्नम। ठीक है, इसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए, भारत के खगोल विज्ञान और खगोल भौतिकी के सोलहवें अंतर्राष्ट्रीय ओलंपियाड में कौन सी रैंक हासिल की है भारत के? तो ये हो जाएगा, कौन सा हो जाएगा? ये दूसरा हो जाएगा। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए, पंद्रह अगस्त दो हज़ार तेईस को भारत कौन सा स्वतंत्रता दिवस कौन सा स्वतंत्रता दिवस मनाया गया है भारत में? तो ये हो जाएगा सतहत्तरवां स्वतंत्रता दिवस, याद रखना है। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए, हाल ही में किस राज्य सरकार द्वारा भारत का पहला कृषि डेटा एक्सचेंज लॉन्च किया गया है? तो ये हो जाएगा कौन सा? तेलंगाना राज्य के द्वारा। इसके बाद अगला क्वेश्चन, हाल ही में किस हॉकी टीम ने मेंस एशियन चैंपियनशिप ट्रॉफी 2023 का खिताब जीता है? तो ये हो जाएगा भारत हो जाएगा। इसके बाद अगला क्वेश्चन, भारतीय रिजर्व बैंक ने बैंकों में जमा अनक्लेम्ड डिपॉजिटरी का पता लगाने के लिए कौन सा पोर्टल लॉन्च किया है? तो ये हो जाएगा उद्गम पोर्टल। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए, हाल ही में किस भारतीय धाविका को डोपिंग के चलते चार साल के लिए बैन कर दिया गया है? तो ये कौन सा हो जाएगा? दूती चंद्र हो जाएगा। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए, eco friendly debit card launch करने वाला भारत का पहला बैंक कौन बन गया है? तो ये बन गया है एयरटेल पेमेंट बैंक। इसके बाद अगला क्वेश्चन, आठ अगस्त 2023 को पूरे भारत में भारत छोड़ो आंदोलन की कौन सी वर्षगांठ मनाई गई है? तो ये हो जाएगा इक्यासीवीं। इसके बाद किस खेल से संबंधित भारतीय खिलाड़ी मनोज तिवारी ने खेल से संन्यास लेने की घोषणा की है? तो ये हो जाएगा किसे? क्रिकेट से, क्रिकेट से हो जाएगा। इसके बाद भारत के पहले three D printed post office building का उद्घाटन किस शहर में किया गया? तो ये कहाँ किया गया है? ये बंगलोर में किया गया है। इसके बाद है अंडर ट्वेंटी विश्व चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीतने वाले चौथे भारतीय कौन बन गए हैं? तो ये चौथे भारतीय जो है मोहित कुमार बन गए हैं। इसके बाद देखिए, कितने भारतीय युवाओं को international young eco hero award 2023 के लिए नामित किया गया है? तो ये कितने हो जाएगा? पाँच हो जाएगा। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए, भारतीय राष्ट्रीय महासागर सूचना सेवा केंद्र ने नाविकों के लिए कौन सा ऐप लॉन्च किया है? तो ये किया है समुद्र। इसके बाद अगला क्वेश्चन, भारत ने इंडिया स्टैग इंडिया स्टैग साझा करने के लिए किस देश के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? तो ये हो जाएगा त्रिनिदाद और टोबैगो। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए, हाल ही में केंद्रीय कैबिनेट ने कितने करोड़ रुपए के परिपक्व के साथ डिजिटल इंडिया प्रोजेक्ट के विस्तार को मंजूरी दी है? तो कितने करोड़ हो जाएंगे? तो ये हो जाएगा चौदह हजार नौ सौ तीन करोड़ हो जाएंगे। इसके बाद है अगला क्वेश्चन देखिए, भारत की जी ट्वेंटी प्रेसिडेंसी के तहत युवा ट्वेंटी शिखर सम्मेलन का आ, आयोजन कहाँ किया गया? तो ये युवा वाला जो किया गया था बनारस में किया गया था। इसके बाद है ग्राफिन अरोरा प्रोग्राम किस मंत्रालय के सहयोग से लॉन्च किया गया है? तो ये जो हो जाएगा इलेक्ट्रॉनिक्स एंड IT मंत्रालय के सहयोग से। इसके बाद है किस राज्य में ये हेल्प कार्यक्रम की शुरुआत हुई है? तो ये हो जाएगा गुजरात में। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए, भारत के किस संस्था के वैज्ञानिकों ने एक नए तारे की खोज की है? तो ये हो जाएगा भारतीय तारा भौतिकी संस्थान बी सी डैक ने। इसके बाद अगला कौन सा हो जाएगा? भारतीय तारा भौतिकी संस्थान ने, ठीक है। इसका आंसर जो हो जाएगा ए हो जाएगा। इसके बाद है जी ट्वेंटी फिल्म फेस्टिवल का आयोजन किस शहर में किया जा रहा है? तो ये कहाँ हो जाएगा? ये हो जाएगा नई दिल्ली में। इसके बाद है नेहरू मेमोरियल संग्रहालय और पुस्तकालय का नाम बदलकर क्या रखा गया है? देखिए पीएम संग्रहालय और पुस्तकालय, ठीक है। ए, इसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए, राष्ट्रपति ने सतहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर कितने वीरता पुरस्कारों को स्वीकृति दी है? तो ये हो जाएगा कितना? छिहत्तर को। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए, सूर्य के अध्ययन के लिए इसरो द्वारा भेजे जाने वाले भारतीय मिशन का नाम क्या दिया गया है? तो इसका नाम दिया गया है आदित्य एल वन। इसके बाद एशियाई हॉकी चैंपियनशिप ट्रॉफी 2023 का टाइटल किस देश ने जीता है? तो ये कौन सा देश जीत गया है? तो भारत ने जीत गया है। इसके बाद अगला क्वेश्चन, किस खिलाड़ी ने टी ट्वेंटी आई में बीस या उससे कम उम्र के लिए भारत के लिए सर्वाधिक छक्के लगाने का रिकॉर्ड बनाया है? तो ये कौन हो जाएगा? तिलक वर्मा हो जाएंगे। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए, पाकिस्तान के कार्यवाहक प्रधानमंत्री के रूप में किसे चुना गया है? तो ये चुना गया है अनवारुल हक काका, काकर को, ठीक है। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए, केंद्र सरकार द्वारा बुनियादी शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए कौन सा ऐप लॉन्च किया गया है? तो उल्लास ऐप्स जो है लॉन्च किया गया है। इसके बाद वर्ष 2023 का लोकमान्य तिलक पुरस्कार किसे दिया गया है? तो ये दिया गया है किसे? नरेंद्र मोदी को दिया गया है। इसके बाद हाल ही में कौन भारतीय मूल की महिला अमेरिकी वित्त मंत्री की उप मुख्य कार्यकारी अधिकारी बनी है? तो ये हो जाएगा निशा बिस्वाल। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए, किस राज्य की विधानसभा ने एक प्रस्ताव पारित कर केंद्र से राज्य के नाम में परिवर्तन करने का आग्रह किया है? ये हो जाएगा केरल। इसके बाद है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने यूपीआई लाइट के लिए पेमेंट लिमिट बढ़ाकर कितने करने का प्रस्ताव किया गया है? तो ये जो है पाँच सौ रुपया किया गया है। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए, तेरहवें वार्षिक इंटरप्रेन्योर इंडिया अवार्ड में tech startup of the year यानी एआई का अवार्ड किसने किसे दिया गया है? तो ये अवार्ड जो है जियो हैप्टिक को दिया गया है। इसके बाद है एलओसी के पास भारत के पहले पोस्ट ऑफिस का उद्घाटन जम्मू कश्मीर के किस जिले में किया गया है? तो ये किया गया है कुपवाड़ा जिले में। इसके बाद है किस राज्य या यूटी के राजौरी चिकरी वुडक्राफ्ट को जीआई टैग प्रदान किया गया है? तो ये किस राज्य से हो जाएगा? जम्मू और कश्मीर को। राजौरी चिकरी वुडक्राफ्ट कहाँ से हो जाएगा? जम्मू कश्मीर से हो जाएगा। और इंटरनेशनल रेजी-, रेजिलियंस इंडेक्स को इंडेक्स में भारत की रैंक क्या है? तो इंटरनेशनल रेजिलियंस इंडेक्स में भारत का रैंक कितना हो जाएगा? ये हो जाएगा छठवां रैंक है। इसके बाद देश के शहीद वीर जवानों के सम्मान में कौन सा राष्ट्रव्यापी अभियान शुरू किया गया है? तो ये किया गया है मेरी माटी मेरा देश। इसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन, किस राज्य की विधानसभा में हाल ही में समान नागरिक संहिता के विरोध में एक प्रस्ताव पास किया गया है? तो ये हो जाएगा केरल सरकार। इसके बाद अगला question, T twenty I cricket में अर्धशतक जड़ने वाले दूसरे सबसे युवा भारतीय कौन बन गए हैं? तो ये हो जाएगा तिलक वर्मा। इसके बाद अगला क्वेश्चन, भारतीय खेल प्राधिकार द्वारा एशियाई खेलों में भाग लेने वाले एथलीटों पर बनाई गई शॉर्ट फिल्म का टाइटल क्या रखा गया है? ये हो जाएगा हल्ला बोल। क्या हो जाएगा? हल्ला बोल हो जाएगा।
पैरा बैडमिंटन इंटरनेशनल 2023 में किस जोड़ी ने एस एल थ्री और एस एल फोर श्रेणी में स्वर्ण पदक जीते हैं? तो ये हो जाएगा प्रमोद भगत और सुकांत कदम। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए, केंद्रीय मंत्रिमंडल ने भारत नेट प्रोजेक्ट के तहत गाँव में ब्रॉडबैंड कनेक्टिविटी के लिए कितने करोड़ रुपए मंजूर किए हैं? तो ये हो जाएगा एक दशमलव तीन नौ लाख करोड़। इसके बाद हाल ही में लोकसभा सचिवालय के किस नेता की लोकसभा सदस्यता बहाल कर दी है? तो ये कौन सा नेता हो जाएंगे? राहुल गांधी हो जाएंगे। इसके बाद किस भारतीय खिलाड़ी ने स्पेन में महिला टेनिस हाईकोर्ट स्पर्धा में युगल खिताब जीता है? तो ये कौन हो जाएंगे? प्रार्थना थोम्बारे हो जाएंगे। इसके बाद कौन सी भारतीय सबसे कम उम्र में तीरंदाजी में विश्व चैंपियनशिप बनी है? तो ये कौन सा हो जाएगा? अदिति स्वामी हो जाएगा। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए, अमृत भारत स्टेशन योजना के तहत देश भर में कितने रेलवे स्टेशनों का आधुनिकीकरण किया जाएगा? तो ये किया जाएगा कितना? 508 रेलवे स्टेशन का। इसके बाद भारत के नंबर वन शतरंज खिलाड़ी कौन बन गए हैं? तो ये बन गए हैं कौन? आर प्रज्ञानंद बन गए हैं। इसके बाद है S D in India portal संयुक्त रूप से किसने लॉन्च किया है? तो ये किसने लॉन्च किया है? तो ये हो जाएगा राजनाथ, एस जयशंकर और धर्मेंद्र प्रधान। इसका आंसर जो हो जाएगा एक हो जाएगा। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए, मोबाइल एप्लीकेशन राजमार्ग यात्रा किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? ये किया गया है एन एच ए आई के द्वारा, एन एच ए आई के द्वारा किया गया है। इसके बाद हाल ही में डी जी सी ए ने ड्रोन ट्रेनिंग के लिए कितने रिमोट पायलट ट्रेनिंग ऑर्गेनाइजेशन को मंजूरी दी है? तो ये हो गया तिरसठ। इसके बाद अगला क्वेश्चन, नया सवेरा योजना किस केंद्रीय मंत्रालय द्वारा शुरू किया गया है? तो यह जो हो जाएगा अल्पसंख्यक कार्य मंत्रालय। इसके बाद है आकाश मिसाइल के पहले रेडियो फ्रीक्वेंसी सीकर का निर्माण किसके द्वारा किया गया है? तो ये किया गया है भारत डाइन डायनेमिक्स लिमिटेड के द्वारा। इसके बाद है दूरसंचार के क्षेत्र में सहयोग स्थापित करने के लिए ट्राई ने किसके साथ समझौता किया है? तो ये किया है सी डॉट के साथ किए हैं। किसके साथ? सी डॉट के साथ किए हैं। इसके बाद अगला क्वेश्चन, आयरलैंड के दौरे के लिए भारतीय टी ट्वेंटी टीम का कप्तान किसे बनाया गया है? तो ये जो हो जाएगा किसके बनाया गया था? जसप्रीत बुमराह को। इसके बाद अगला क्वेश्चन, भारत की अध्यक्षता में जी ट्वेंटी इम्पावर शिखर सम्मेलन का आयोजन किस शहर में किया जा रहा है? तो ये कहाँ किया जाएगा? गांधीनगर गुजरात में। इसके बाद है किस फार्मूला वन खिलाड़ी ने बेल्जियम ग्रांड प्रिक्स का टाइटल लगातार आठवीं बार जीता है? तो देखिए आठवीं बार जीता जो है मैक्स वेस्टोपन ने जीता है। इसरो ने किस देश के साथ <clears throat> इसरो ने किस देश के सात सैटेलाइट को P S L V C fifty six rocket से लॉन्च किया है? ये हो जाएगा किसका? सिंगापुर। इसके बाद है अगला क्वेश्चन देखिए, वर्ल्ड यूनिवर्सिटी गेम्स में किस भारतीय ने 10 मीटर एयर राइफल इवेंट में गोल्ड मेडल जीता है? तो ये कौन सा हो जाएगा? ऐश्वर्या प्रताप सिंह तोमर। इसके बाद है भारत की जी ट्वेंटी अध्यक्षता के तहत थिंक ट्वेंटी शिखर सम्मेलन का आयोजन किस शहर में किया जा रहा है? ये हो जाएगा मैसूर में। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए, वर्ल्ड हेरिटेज कल्चर प्रोग्राम का हिस्सा बनने वाला पहला भारतीय शहर कौन सा बन गया है? तो ये पहला शहर जो है बंगलुरु बन गया है। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए, भारत में बाघों की आबादी की वार्षिक वार्षिक अनुमति अनुमानित वृद्धि दर कितनी है? तो देखिए भारत में बाघों का जो हो जाएगा छः दशमलव एक प्रतिशत। इसके बाद किस भारतीय अमेरिकी को अमेरिकी वित्त एजेंसियों की उप मुख्य कार्यकारी अधिकारी के रूप में नियुक्त किया गया है? यह हो जाएगा निशा विश्वाल। इसके बाद अगला क्वेश्चन, श्रीलंका एथलेटिक्स राष्ट्रीय चैंपियनशिप में भारत ने कुल कितने पदक जीते हैं? तो ये कितने पदक हो जाएगा? चौदह पदक जीते हैं। इसके बाद देखिए इसके बाद अगला क्वेश्चन, जर्मनी में हॉकी टूर्नामेंट के लिए जूनियर भारतीय हॉकी टीम का कप्तान किसे नियुक्त किया गया है? तो ये किया है उत्तम सिंह को। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए, हाल ही में किस अफ्रीकी देश में सेना ने तख्ता पलट कर राष्ट्रपति को पद से हटा दिया है? ये हो जाएगा नाइजर। इसके बाद अगला क्वेश्चन, हेली समिट 2023 और आरसीएम उड़ान 5.2 का उद्घाटन किस राज्य में किया गया है? तो ये किया गया है मध्य प्रदेश में। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए, टी ट्वेंटी इंटरनेशनल क्रिकेट इतिहास में सात विकेट लेने वाले पहले गेंदबाज कौन बन गए हैं? ये बन गया है साइजरुल इजात इद्रस। इसके बाद अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में सबसे ज़्यादा विकेट लेने वाले दूसरे भारतीय गेंदबाज कौन बन गया है? तो ये बन गया है रविचंद्र अश्विनी। इसके बाद अगला क्वेश्चन, पीएम मोदी गुजरात के पहले ग्रीनफील्ड हवाई अड्डे का उद्घाटन कहाँ किया है? ये किया है हिरासर में। कहाँ किया है? हिरासर में किए हैं। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए, केंद्र सरकार ने कितने नए ग्रीनफील्ड हवाई अड्डे स्थापित करने के फैसले को मंजूरी दी है? तो ये कितने हो जाएंगे? इक्कीस हो जाएंगे। इसके बाद है अगला question, world youth deck badminton championship में किस भारतीय ने गोल्ड मेडल जीते हैं? तो ये हो जाएगा गौरांशी ने। इसके बाद हाल ही में किस देश ने लिंग परिवर्तन और ट्रांसजेंडर विवाह पर प्रतिबंध लगा दिए हैं? तो ये कौन हो जाएगा? रूस हो जाएंगे। इसके बाद कोरिया ओपन में मेंस डबल का स्वर्ण पदक भारत की किस जोड़ी ने जीते हैं? ये हो जाएगा सात्विक साईराज और चिराग शेट्टी। इसके बाद अगला क्वेश्चन, अमेरिकी नौसेना की पहली महिला प्रमुख के तौर पर किसे नामित किया गया है? तो ये है लीसा फ्रैंकेटी को। इसके बाद है भारत में दूसरे सबसे लंबे समय तक पीएम पद रहने वाले मुख्यमंत्री कौन बन गया है? भारत में दूसरे सबसे लंबे समय तक सीएम पद रहने वाले मुख्यमंत्री कौन बन गया है? तो देखिए ये सीएम पद कौन हो जाएगा? तो नवीन पटनायक हो जाएंगे, यानी सात सौ पंचानवे का डी हो जाएगा। इसके बाद देखिए तीसरे G twenty disaster risk discussion working group की बैठक का आयोजन कहाँ किया गया है? ये किया गया है चेन्नई में। इसके बाद भारत के तिरासीवें ग्रैंड मास्टर कौन बन गया है? तो तिरासी में बन गया आदित्य सामंत बन गया है। इसके बाद अगला क्वेश्चन, भारत के किस राज्य या केंद्रशासित प्रदेश में दुनिया का सबसे बड़ा म्यूजियम युगे युगीन भारत क्या हो जाएगा? युगे युगीन भारत कहाँ बनेगा? तो ये दिल्ली में बनेगा। इसके बाद है सत्ताईस जुलाई 2023 को केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल यानी C R C R P F ने अपना कौन सा स्थापना दिवस मनाया? ये हो जाएगा पचासीवां स्थापना दिवस। इसके बाद है कारगिल विजय दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है छब्बीस जुलाई को। इसके बाद है मेरी माटी मेरा देश अभियान किस मंत्रालय की एक पहल हो गया? तो ये हो जाएगा सांस्कृतिक मंत्रालय। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए, <clears throat> न्यूनतम आय गारंटी कानून बनाने वाला भारत का पहला राज्य कौन बन गया है? ये बन गया है राजस्थान। और भारत के विपक्षी दलों की पार्टियों ने वर्ष 2024 के चुनाव के लिए किस नाम के एक किस नाम के एक गठबंधन बनाया है? तो ये हो जाएगा इंडिया। ठीक है, इसके बाद देखिए किस भारतीय वैज्ञानिकों को एनजी अवार्ड से सम्मानित किया गया है? ये हो जाएगा थलपिल प्रदीप को। इसके बाद है इंटरनेशनल क्रिकेट में 500 मैच खेलने वाले दसवें क्रिकेटर कौन बन गए हैं? तो ये बन गया है विराट कोहली। इसके बाद है वर्ष 2024 में फिल्म फेयर पुरस्कारों के उनहत्तरवें संस्करण का आयोजन किस राज्य में किया जाएगा? तो ये किया जाएगा गुजरात में। और अगला क्वेश्चन देखिए, इन्वेस्ट इंडिया की नए एमडी और सी सीईओ कौन बन गई है? तो ये बन गया है कौन? निरूप नीरू निरूपति राय, ठीक है, निरूपति राय बन गए हैं। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए, आईसीसी एक दिवसीय क्रिकेट विश्व कप 2023 के लिए किसे ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है? तो ये शाहरुख खान को बनाया गया है। अमेरिका के इतिहास में शीर्ष नौसैनिक अधिकारी बनने वाली पहली महिला कौन हो गई? तो ये हो जाएगा लीजा फ्रैंकटेची हो जाएगा, फ्रैंकचेटी। इसके बाद है नई दिल्ली में पहले वैश्विक खाद्य नियामक शिखर सम्मेलन 2023 का उद्घाटन किसके द्वारा किया गया है? ये किया है मनसुख मांडविया के द्वारा। और अगला क्वेश्चन देखिए, फ्रांसीसी सरकार द्वारा किस भारतीय संगीतकार को सेवेलियन अवार्ड से सम्मानित किया गया है? तो ये हो जाएगा, ये देखिए शशांक सुब्रमण्यम और हो जाएगा अरुण साईराम, यानी इसका आंसर डी हो जाएगा। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए, हाल ही में किस देश ने विश्व का पहला मीथेन ईंधन वाला अंतरिक्ष रॉकेट लॉन्च किया है? तो ये कौन सा देश हो जाएगा? उटपटांग काम कौन करता है? चीन ही करता है, ठीक है, ये इसका आंसर हो गया, आप देख सकते हैं इसका पूरा आंसर हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, अगर मेरा वीडियो अच्छा लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें दोस्तों को भी। जय हिंद।